रिवीजन आप लोगों के लिए करा देता हूँ कि मैंने फर्स्ट लेक्चर में क्या बताया था। शॉर्ट रिवीजन कराऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, लेकिन मैं पाँच मिनट में आप लोग को बता देता हूँ। मैंने ये कहा था कि जैसे मैं आप लोग को जब इस, देखो चाहे वेल्डिंग रहे, कास्टिंग रहे, मेटल कटिंग रहे, फॉर्मिंग रहे, ये सब मेरा प्रोडक्शन में आता है, यानी वर्कशॉप में आता है। वर्कशॉप की जो प्रोडक्शन में हम लोग प्रोडक्ट को बनाते हैं, रॉ मटेरियल से फाइनल प्रोडक्ट को बनाते हैं। जैसे याद करो मैं कास्टिंग में क्या पढ़ाया था कि कास्टिंग में हम लोग क्या करते हैं कि कोई भी मेटल को लेते हैं, जैसे लोहा ले लो, उसको हम लोग पिघालते हैं, मेल्ट करते हैं और मेल्ट करके प्री मोल्ड कैविटी में पोर कर देते हैं, जिससे मुझे फाइनल प्रोडक्ट मिल जाता है। और प्रोडक्शन का क्या डेफिनेशन था मैन्युफैक्चरिंग साइंस का, कि कोई भी एक रॉ मटेरियल से फाइनल प्रोडक्ट को बनाने में जो सारे प्रोसेस को पार करते हैं, उन्हीं सभी प्रोसेस को अलग-अलग स्टेप में हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें आ जाता है वेल्डिंग भी, मेटल कटिंग भी, यानी मशीनिंग भी, कास्टिंग भी, फॉर्मिंग भी, राइट। तो उसी तरह से एक मेरा वेल्डिंग भी होता है कि जब कोई आप लोहा से एक फाइनल प्रोडक्ट को बनाते हो तो आपको वेल्डिंग भी करना पड़ता है, है ना। कास्टिंग के बाद वेल्डिंग का भी जरूरत पड़ेगा। वेल्डिंग क्या होता है? वेल्डिंग एक तरह से ज्वाइनिंग प्रोसेस होता है, दो पीस को जोड़ने के लिए हम लोग यूज करते हैं वेल्डिंग को। और वेल्डिंग के बारे में थोड़ा बहुत तो मैं आप लोग को बता चुका हूं, मैं थोड़ा बहुत आप लोग को बता चुका हूं कि जब मैं कास्टिंग पढ़ाया था, मैंने कास्टिंग में क्या बताया था कि कास्टिंग रहे, वेल्डिंग रहे, मशीनिंग रहे, ये सब का सब मेरा आ जाता प्रोडक्शन में या मैन्युफैक्चर में या वर्कशॉप में। क्योंकि हम लोग वर्कशॉप में, वर्कशॉप क्या होता है, जहाँ पे इंडस्ट्री रहता है, है ना, प्रोडक्शन जहाँ पे किया जाता है, आप वहाँ पे क्या देते हो, रॉ मटेरियल ला के देते हो। जैसे आप कास्ट आयरन देते हो, लोहा देते हो, आयरन देते हो, स्टील वगैरह देते हो, इन सबसे फाइनल प्रोडक्ट को बनाया जाता है। जैसे फाइनल प्रोडक्ट जैसे पिस्टन बनाया जाता है, कनेक्टिंग रॉड बनाया जाता है, अलग-अलग तरह का इंजन का पार्ट्स बनाया जाता है, क्लच, गियर, ये सभी चीज को बनाया जाता है, वो हो जाता है फाइनल प्रोडक्ट। मतलब रॉ मटेरियल से फाइनल प्रोडक्ट को बनाने के लिए कई सारा स्टेप से पार करना पड़ता है। जैसे कि आप जो है वो भी आ, आप मान लो फॉर्म को अप्लाई किए, और फॉर्म को अप्लाई करने से जॉब लेने के लिए, जॉब लेने तक कितना स्टेप से पार करोगे? आपको टेक्निकल पढ़ना, नॉन टेक्निकल पढ़ना, रिवीजन करना है, टेस्ट करना है, है ना, इसके अलावा आपका हेल्थ का ध्यान रखना, ये सभी स्टेज होता है। इन सबको अगर आप सही तरह से करोगे तब जाके आपका जॉब लगेगा। क्लियर माय पॉइंट आउट। उसी तरह फाइनल प्रोडक्ट को बनाने तक के स्टेज को जाने के लिए कई सारा स्टेप से पार करना पड़ता है, जिसमें मेरा कास्टिंग को मैं सबसे पहले क्यों पढ़ाया था, क्योंकि कास्टिंग जो मेरा होता है वो मेरा सबसे इनिशियल प्रोसेस होता है। अगर मैं लिखूंगा कास्टिंग हो गया, वेल्डिंग हो गया, है ना, इसके अलावा आपका मशीनिंग, मशीनिंग हो गया, इसके अलावा मैं बात करता हूं इसमें क्या आपका हो जाएगा, that is called your forming हो गया, फॉर्मिंग हो गया। इस तरह का मैं तीन चार प्रोसेस को अगर मैं लिखता हूं तो मैंने क्या बताया था कास्टिंग को क्यों मैंने स्टार्ट करा था, दो बहुत बड़ा रीजन था। पहला रीजन, ये एंशिएंट से स्टार्ट यूज किया जाने वाला प्रोसेस था, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस था, जिसमें प्रोडक्ट को बनाया जाता था, एक रॉ मटेरियल से फाइनल प्रोडक्ट को बनाया जाता था। कैसे? रॉ मटेरियल को लो, उसको पिघालो, प्री मोल्ड कैविटी में डाल दो और आपका फाइनल प्रोडक्ट बन के रेडी हो जाता था, राइट। तो ये होता था कास्टिंग में। आप क्या करते, कोई भी एक बनाते थे कैविटी जैसा with the help of pattern, और कैविटी बन जाने के बाद उसे मोल्टन मेटल को डाल देते थे, सूखने देते थे, सॉलिडिफाई होने देते थे, फाइनल प्रोडक्ट बन के रेडी हो जाता था।
अगर मैं बात करूंगा तो ये इनिशियल प्रोसेस होता है। पहला रीजन ये था कि पुराना था और ये सबसे फंडामेंटल और इनिशियल होता है, इनिशियल स्टेज, ये इनिशियल प्रोसेस में आता है कास्टिंग। क्यों? जैसे देखो मेरी बात, सबसे पहले हम लोग कास्टिंग ही करते हैं, रॉ मटेरियल दिया और कास्टिंग कर ले। अब कास्टिंग करने के बाद जब आपका बन के रेडी हो गया, मान लो इस तरह से कोई एक बार बनाए, एक इसे किस तरह का कोई रड बनाए, रड, रड का एक बार बनाए, लंबा सा बार बनाए। अब हो सकता है कि इस तरह आप दो रड बनाए हो और दोनों रड को आपको जोड़ने का जरूरत है, और ज्वाइनिंग करने के लिए आप क्या करोगे, वेल्डिंग करोगे। तो हो गया ना वेल्डिंग मेरा सेकेंडरी प्रोसेस, है ना। लेकिन कास्टिंग सेकेंडरी प्रोसेस नहीं होता, वो प्राइमरी इनिशियली प्रोसेस होता है। तो वेल्डिंग भी सेकेंडरी प्रोसेस होता है। अच्छा, अब बात करेंगे मशीनिंग का, कटिंग वगैरह। हो सकता है आप जो यहाँ पे रड बनाएं इसको आप थोड़ा स्मूथ करना चाहते हो, थोड़ा और पतला करना चाहते हो, तो आप इधर से क्या करो, कुछ मटेरियल को रिमूव करोगे, इस साइड से भी कुछ मटेरियल को रिमूव करोगे। हो सकता है इस सेक्शन को आपको दो भाग में डिवाइड करना है, तो इसको दो भाग में डिवाइड करोगे, दो को चार कर दोगे, तो एक रहा, दो रहा, तीन रहा, चार पार्ट में आपने इसको डिवाइड कर दिया, तो आप मशीनिंग भी कर सकते हो। और फॉर्मिंग में क्या होता है, हो सकता है इस रड को आपको बेंड करना है, बेंड करके कुछ इस तरह से आपका राउंड करना है, तो आपने क्या करा, फॉर्मिंग करा। फॉर्मिंग में मतलब क्या होता है, प्रेशर और हीट को अप्लाई करके उसके शेप को चेंज कर देना, ठीक है, इसको राउंड कर देना, गोल कर देना और कई तरह का फॉर्म करना। और मशीनिंग मतलब मटेरियल को रिमूव करना, उसमें मटेरियल को हटाया जाता है, फिनिशिंग किया जाता है, कटिंग किया जाता है, इसलिए इसको कहा जाता है नेगेटिव प्रोसेस, क्योंकि मेटल हटता है। वेल्डिंग में जोड़ा जाता है, देखा ना, दो पीस को जोड़ने के लिए मटेरियल आपने कुछ ऐड करा तो इसको पॉजिटिव प्रोसेस कहा जाता है वेल्डिंग को, मशीनिंग को नेगेटिव प्रोसेस कहा जाता है और फॉर्मिंग को जीरो प्रोसेस। क्यों? क्योंकि इसमें ना तो ऐड करते ना हटाते, बस फिर हीट और प्रेशर अप्लाई करके इसको मोड़ते हैं या फिर शेप एंड साइज में ढाला जाता है। क्लियर? जैसे लोहार लोग करता है, गर्म करता है और पीट पीट के पीट पीट के एक दूसरा शेप एंड साइज में ढालता है। क्या उसने कोई मटेरियल ऐड करा? नहीं। क्या कोई रिमूव किया? नहीं। तो जीरो प्रोसेस है, राइट। तो ये तीनों प्रोसेस। लेकिन कास्टिंग क्या होता है, देखो इन तीनों को कब करता है, जब बनने के बाद। जैसे मैंने कहा कि वेल्डिंग करेंगे कास्टिंग के बाद, मशीनिंग करेंगे, हो सकता है कि वेल्डिंग के बाद भी कर सकते हैं, वेल्डिंग करने के बाद कटिंग वगैरह कर रहे हैं, फिनिशिंग कर रहे हैं और फॉर्मिंग भी कर रहे हैं, हर चीज हो जाने के बाद। तो ये सब का सब जो ये तीनों प्रोसेस है, चाहे मैं बात करूंगा किसका, चाहे मैं यहाँ पे बात करूंगा वेल्डिंग का, या मैं बात करूंगा आपका मशीनिंग का या फॉर्मिंग का, ये सेकेंडरी या फाइनल प्रोसेस होता है। हो सकता है कभी कभी वेल्डिंग सबसे लास्ट में किया जाता है। जैसे घर में आप घर बनाते हो ना, घर में देखते हो ग्रिल बनाते हो या फिर वो घर का जो, अ, मेन डोर होता है उसको काफ़ी हैवी लोहा से बनाया जाता है, अलग अलग तरह का आप क्या करते हो डिजाइन देने के लिए वेल्डर के पास जाते हो और बोलते हो इसको जोड़ जाड़ के इस तरह डिजाइन बना दो, तो वो रोड सब आप खरीद के लाते हो लोहा, तो फाइनल को जोड़ा जाता है। वेल्डिंग एक तरह से फाइनल प्रोसेस भी कहा जाता है, लेकिन इनिशियल प्रोसेस तो बिल्कुल नहीं है। सिमिलरली फिनिशिंग, हो सकता है सब कुछ रेडी हो गया, कास्टिंग हो गया, वेल्डिंग हो गया, अब आप फिनिशिंग कर रहे हो, हो सकता है कि फिनिशिंग भी मेरा सेकेंडरी या फाइनल प्रोसेस है। सिमिलरली फॉर्मिंग भी फाइनल या सेकेंडरी प्रोसेस हो सकता है। मतलब ये तीनों कोई कोई सेकेंडरी भी मान सकते हैं और किसी को भी फाइनल भी बोल सकते हो। क्लियर? ये आप पे है, आप पे लिबर्टी है कि आप किस तरह से ले रहे हो, right. Sir can plastic material be joined by welding? नहीं नहीं नहीं, वेल्डिंग के थ्रू देखो बेसिकली वेल्डिंग अगर आप प्रॉपर वेल्डिंग बोलते हो तो नहीं, लेकिन इसको कहा जाता है ज्वाइनिंग, तो फिर होगा।
तो फिर होगा। राम देखो मेरा बात समझना, अभी आगे चलकर वो समझ आएगा कि वेल्डिंग मतलब हम लोग सिर्फ क्या समझते हैं कि मेटल मेटल को जोड़ना, इट्स नॉट इंपॉर्टेंट। आप मेटल से नॉन मेटल को भी जोड़ सकते हो, नॉन मेटल नॉन मेटल को भी जोड़ सकते हो। जब आप वेल्डिंग का बात करते हो तो welding is a process of joining the process, और ज्वाइनिंग में आपका अगर आप प्लास्टिक भी जोड़ो तो वो ज्वाइनिंग में आ जाएगा। दैट्स वाई फंडामेंटली ये ज्वाइनिंग से जुड़ा हुआ है। तो आपको पहले तो ये समझना है कि ये मेरा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का एक पार्ट होता है। सेकेंडरी समझना है कि ये मेरा या तो सेकेंडरी बोल लो या फाइनल स्टेज का बोल लो, डिपेंड करता है आप कहाँ पे यूज करो, क्या फाइनल में डायरेक्ट सबसे लास्ट में वेल्डिंग कर रहे हो या वेल्डिंग करने के बाद भी कोई प्रोसेस करो। लेकिन हाँ, कास्टिंग अगर बात करेंगे तो कास्टिंग मेरा कैसा प्रोसेस, इनिशियल प्रोसेस था। इसको मैं जीरो प्रोसेस ही बोलता था क्योंकि यहाँ पे भी कोई मटेरियल ना तो ऐड करते थे ना रिमूव करते थे। बस आपने पिघाला, एक केजी लोहा का लिया, एक केजी लोहा का पिघाला और उससे आपका बन के रेडी हो गया। हाँ, कभी कभार इसको हम लोग पॉजिटिव प्रोसेस कब बोलते थे, जब हम लोग एलॉय का कास्ट करते थे। एलॉय मतलब मिश्र धातु। आपने कास्ट मान लो लिया, लोहा लिया और कोई दूसरा जैसे कॉपर लिया, जिंक लिया और उससे आपने कुछ बनाया, एलॉय बनाया, तब उसको पॉजिटिव प्रोसेस बोलते थे। पॉजिटिव मतलब कुछ मटेरियल को ऐड कर रहे हैं, कि दो तरह का कर रहे हैं। चलिए इतना तो मैंने बता दिया। अब इतना समझ गए कि एक मेरा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होता है और मेरा एक तरह से ये पॉजिटिव प्रोसेस होता है। पॉजिटिव क्योंकि मटेरियल को ऐड करते हैं। नाउ अगर मैं डेफिनेशन का बात करता हूं तो डेफिनेशन क्या होता है, welding is a process of joining the same और डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल। आप सेम तरह का बोलो या डिफरेंट तरह का मटेरियल को बोलो, आप आराम से जोड़ सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। जरूरी नहीं है कि आप मेटल मेटल को करो, आप मेटल को नॉन मेटल करो, नॉन मेटल मेटल को ज्वाइन करो तो you can, uh, कर सकते हो। मतलब वेल्डिंग का मतलब ये जरूरी नहीं है जैसे आपने कहा only metal, it's not important, it's not important, है ना, ये इट्स नॉट इंपॉर्टेंट, इसीलिए मैं लिखा हूं सेम और different type of material component. ठीक है, अब बढ़ते आगे, अब बात करते हैं ज्वाइनिंग करते कैसे है सर, क्या यूज करते हैं। तो ज्वाइनिंग करते हैं with the help of heat and pressure. It's not important कि जो आप जो वेल्डिंग समझते हो ना कि गैस वेल्डिंग, अधिकतर तो आप गैस वेल्डिंग देखते हो कि इस तरह कोई सील्ड लेके कोई आदमी बैठा है ना, और इस तरह कोई सील्ड लेके वेल्डिंग कर रहा है और वहां से आग निकल रहा है, लेकिन वहां पे यूज किया जाता है हीट का, है ना, वो भी आर्क वेल्डिंग बेसिकली होता है, गैस वेल्डिंग होता है, आर्क वेल्डिंग भी होता है। लेकिन जरूरी नहीं कि हीट का यूज करके, हो सकता है आप हीट का यूज ही नहीं करो फिर भी वेल्ड हो रहा, क्योंकि आपको मतलब है ज्वाइन करने का। तो ज्वाइनिंग में एक प्रोसेस होता है कि इधर से एक बार मैंने लिया, एक बार मैंने लिया और यहाँ पे और एक मैंने बार लिया इस तरह का लोहा का बार को, एक को बार को मैंने लेथ, लेथ का जो होता है ना उसमें अटैच कर देते हैं और वो रैपिडली स्पीडली मूव करता है, बहुत स्पीडली मूव करता है। और सेकंड वाले प्रोसेस को क्या करते हैं, उसके साथ सटा के रखते हैं, इतना स्पीड घूमता है ना तो गर्म हो जाता है, और जैसे गर्म हो जाता है दोनों को प्रेस कर दिया जाता है, धक्का लिया जाता है। इधर से हम लोग क्या करते हैं, हाई प्रेशर अप्लाई करते हैं, जिसके वजह से दोनों चिपक जाता है। क्योंकि गर्मी की वजह से जो, अ, मेटल है, क्या है, मेटल एक सॉलिड है, और सॉलिड में जो पाए जाने वाला मॉलिक्यूल्स है, एटम है, वो मूवमेंट करने लगता है, फ्रीक्वेंसी उसका बढ़ जाता है, ठीक है, मूवमेंट बढ़ जाता है, जिसकी वजह से उसका मॉलिक्यूल जो होता है अपने सरफेस को छोड़ने लगता है।
याद रखना मेटल जो होता है उसको हीट देने से पावर सप्लाई कर लो या फिर गर्म कर लो, उसके वजह से जो मॉलिक्यूल्स होता है, जो इलेक्ट्रॉन होता है, वो क्या करने लगता है, मूवमेंट करने लगता है, अपने सरफेस को छोड़ने लगता है। तो जैसे वो छोड़ता हम लोग प्रेस कर देते हैं, आपस में फ्यूज होकर जुड़ जाता है। तो वहां पे जो मटेरियल है वो मेल्ट नहीं किया, गला नहीं, यानी कि वो भी तो मेरा वेल्डिंग कहलाएगा क्योंकि ज्वाइनिंग हुआ, लेकिन वहां पे हीट का प्रयोग नहीं, वहां पे हम लोग प्रेशर का प्रयोग किए। तो प्रेशर रहे या हीट रहे, दोनों के प्रयोग से हम लोग क्या करते हैं, वेल्डिंग करते हैं। हीट और प्रे-, प्रेशर से आपको सिर्फ ये समझना है कि सर जी ज्वाइनिंग करने के लिए जरूरी नहीं कि मुझे गलाना ही पड़ेगा। जैसा वेल्डिंग करते हैं ना, गल के गल के गल जाता है, आप देखते हो कि ये दो पीस को जोड़ा गया है और बीच में देखते हो कि कुछ वेल्डिंग आपको दिखाई देगा इस तरह करके, इस तरह करके बहुत सारा पार्ट है, है ना, जो वेल्डिंग यहाँ पे किया गया वो मेल्ट करके उसको फिर सोलिडिफाई हो जाता है। तो जरूरी नहीं, इट्स नॉट इंपॉर्टेंट कि हर जगह पे हीट करके पार्ट्स मेल्ट ही होगा। अब उसमें आप फिलर मटेरियल को डाल रहे हो, फिलर मटेरियल मतलब क्या था, एक्स्ट्रा कोई मेटल को लेते हैं और उसको गला के उसके बीच में डाल देते हैं। और दूसरा प्रोसेस होता है इन दोनों पीस को जोड़ने के लिए ही मेल्ट करके चिपका दो, दोनों तरीका होता है, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं कि मेल्ट हो, प्रेशर का भी यूज कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। अब बात करते हैं एडवांटेज के बारे में, क्या क्या मेरा एडवांटेज होता है। तो मैंने कहा था कि किसी भी तरह का मटेरियल को ज्वाइन किया जा सकता है, ये सबसे खासियत होता है, है ना। वेल्डिंग क्या होता है, किसी भी तरह का मटेरियल को आप आराम से ज्वाइन कर सकते हो, किसी तरह का मटेरियल, नॉट की मेटल लिखा है, इससे इसका ध्यान रखना, किसी भी तरह का मटेरियल को आप ऐड कर सकते हो, पहला बात ज्वाइन कर सकते हो। सेकंड चीज, सेकंड चीज कोई शेप ले लो, है ना, any shape can be made. आप किसी तरह का शेप का, आपको सर्कुलर बनाना है, इस तरह से बनाना है, ट्री बनाना है, आपको ऐसे ज्वाइन करना है, आपको इस तरह से ज्वाइन करना, किसी तरह का joining you can create with the help of metal, metal, uh, joining, है ना, metal joining, non metal joining, किसी तरह का एलॉय ज्वाइनिंग कर रहे हो तो आप आराम से कर सकते हो। अच्छा, लार्ज कंपोनेंट को अगर आपको वेल्डिंग करना है तो इजीली कर सकते हो। आप देखते हो ना, जैसे हावड़ा ब्रिज हो गया, अब ब्रिज हो गया, कोई पुल हो गया, स्ट्रक्चर हो गया, कई तरह का स्ट्रक्चर देखते हो, लोहा से बनाया जाता है, बड़ा बड़ा इमारतें वगैरह बनाया जाता है, उन सबको आप बना सकते हो with the help of joining, है ना, यानी कि वेल्डिंग के प्रोसेस के थ्रू। अच्छा, और अगर मैं बात करता हूँ, और अगर बात करता हूँ, कोई भी स्पेशल स्किल का रिक्वायर्ड नहीं पड़ता है। अच्छा, स्पेशल स्किल का मतलब कि आप बोलेंगे सर जी डिप्लोमा तो किया जाता है वेल्डिंग में, आईटीआई किया जाता है वेल्डिंग में, लेकिन एक चीज बताओ कि अगर कोई बच्चा वेल्डिंग नहीं किया है ना तब भी कर सकता है। कोई अगर डिप्लोमा नहीं किया, बीटेक नहीं किया, आईटीआई नहीं किया वेल्डिंग, इवन कोई अगर कुछ भी नहीं किया फिर भी वेल्डिंग आप कर सकते हो। आप जाओ ना भाई, सिंपल जाना, आपके जो अगल बगल वेल्डिंग का दुकान होता है, आप वहां जाके पूछना कि क्या आपने वेल्डिंग में बीटेक करा, डिप्लोमा करा है। आप देखोगे बहुत सारे ऐसा हेल्पर मिलेगा जो वेल्डिंग कर रहा है, वो कुछ नहीं किया है लेकिन वेल्डिंग कर सकता है। अब आप बोलेंगे सर जी सम ऐसा स्पेशल टेक्निक मेटल होगा जहां पे हाँ कुछ सब में पाया जाता है एक्सेप्शन, वहां पे वेल्डिंग में जब तक आपका डिग्री नहीं होगा तब तक आपको, या फिर कोई डिप्लोमा नहीं होगा तब तक आपको वेल्डिंग करने नहीं दिया जाएगा, कुछ खास स्पेशल प्रोसेस में, लेकिन हर जगह पे नहीं, ठीक है। Many plastic can be welded such as बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए यहाँ पे बड़ा सा यहाँ पे दे दिया गया है, यहाँ का आपको पढ़ सकते हो। चलिए मैं आगे चलकर भी बताऊंगा, अभी तो मैं डेफिनेशन दे रहा हूँ, आप नेगेटिव डायरेक्ट इतना अंदर मत कूदो, अभी तो हम लोग बहुत सारा चीज पढ़ेंगे, राइट। चलिए तो ये हो गया। अच्छा अब बात करते हैं फिफ्थ नंबर का, सबसे इंपॉर्टेंट लीक प्रूफ जॉइंट करने के लिए आपको इसका बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। साथ ही साथ हाई स्ट्रेंथ, और समझो कभी-कभी हाई स्ट्रेंथ मैंने कहा था इतना ज़्यादा हाई स्ट्रेंथ होता है कि जहां पे दो मेटल पीस को आपस में जोड़ा जाता है ना, तो जहां पे ज्वाइन होता है उसका जॉइंट इतना स्ट्रांग हो जाता है कि भले आपका जो मेन वर्क पीस है वो टूट जाएगा, लेकिन जब ज्वाइनिंग वेल्ड हुआ है वो ज्वाइन वो नहीं टूटेगा। समझ रहे मेरी बात की नहीं? मतलब ये भले टूट फूट जाएगा आगे चलकर, लेकिन ये वाला पार्ट नहीं टूटेगा जहां पे वेल्ड किया गया है। तो वेल्ड का ज्वाइंट का स्ट्रेंथ होता है ना, वो बेस मेटल से भी ज्यादा हो जाता है। तो ये बहुत अच्छी बात होता है। तो इससे लीक प्रूफ जोन मिलता है। जैसे कि आप ले जा रहे हो पेट्रोल, डीजल, टैंक वगैरह देखते हो ना, तो टैंक को जोड़ा जाता है, बीच में रेक्टेंगल जैसा रहता है, फिर क्यूब जैसा बनाया जाता है, ताकि उसके अंदर आपका पेट्रोल रहे, गैसेस रहे, एलपीजी गैस रहे, या कई तरह का ऐसा फ्लेमेबल कोई गैस है जो आग लग सकता है, जिसको कैरी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बिल्कुल नहीं चाहते हो कि गलती से भी लीकेज करे, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक काम आ जाता है लीक प्रूफ, और वहाँ गलती से भी लीक वगैरह नहीं किया जाएगा। तो ये कुछ एडवांटेज हो गया। अब बात करते हैं सर जी, हर एक चीज़ के पीछे अगर एडवांटेज है तो डिसएडवांटेज भी जरूर होगा, नहीं तो भाई ज्वाइनिंग करने के लिए सिर्फ और सिर्फ यही टेक्निक रहता है और कोई टेक्निक यूज ही नहीं किया जाता। तो देखो सबसे पहला डिसएडवांटेज अगर बोलेंगे या डिसमेरिट बोलेंगे, पावर सप्लाई इसमें चाहिए ही चाहिए होता है। बिना पावर सप्लाई का आप कर नहीं सकते। जैसे कास्टिंग, कास्टिंग में पावर सप्लाई का जरूरत नहीं है, आप हीट दे के भी मेटल को पिघालो और डाल दो, कोयला से भी पिघाल लो, जरूरी नहीं कि आप, ये, आपका करंट ही चाहिए, लेकिन इसके लिए करंट आपको देना ही पड़ेगा। Power supply is very very important. अगर मान लो किसी तरह से आपको वेल्डिंग करना पड़ा इंडस्ट्री में और due to some reason power failure हो गया, और आप चाहते हो कि आपके पास हर चीज़ है लेकिन पावर नहीं है, पावर शट डाउन हो गया और बहुत ही इमरजेंसी आपको काम करवाना, आप नहीं करा पाओगे एज ए इंजीनियर रह के भी, आप कुछ भी जान लो, क्योंकि आपको पावर सप्लाई चाहिए ही चाहिए होता है। पहला चीज़। सेकंड चीज़, कॉस्टली थोड़ा होता है, क्योंकि इसमें अलग अलग तरह का इक्विपमेंट का जरूरत पड़ता है, है ना, पहली बात पावर का जरूरत पड़ता है, और हेवी हेवी इक्विपमेंट लगेगा तो और, और कई सारा सपोर्टिव डिवाइस लगता है, जिसके वजह से इसका कॉस्ट जो है थोड़ा सा बढ़ जाता है। अब बात करते हैं आगे थर्ड नंबर में, that is called special tool, और वही नहीं वही कहा स्पेशल टूल लगता है, और हेल्थ हजार्डियस, क्योंकि जब आप वेल्डिंग करते हो आप देखते हो शील्ड वगैरह रख के, शील्ड पहन के बाद आदमी वेल्डिंग करता है। क्यों करता है भाई साहब? क्योंकि इससे निकलता है यूवी रे, यूवी रे, यूवी रे क्या होता है? अल्ट्रावायलेट रे होता है। तो अल्ट्रावायलेट रे होता है आपकी स्किन के लिए बहुत डेंजरस होता है, आपके आंख के लिए बहुत डेंजरस होता है, आपके बॉडी अंदर अगर लंग से आप इनहेल कर जाओगे, अंदर ले जाओगे सांस से, तब दिक्कत होता है। वैसे तो रे होता है, रे बेसिकली इंपैक्ट करता है आपके बॉडी को। इनहेल कब करते हो? जब इससे फ्यूम्स भी निकलता है, कुछ फ्यूम्स निकलता है, कुछ फ्यूम्स एंड गैस निकलता है, और वो जो गैस होता है ना वो हार्मफुल रहता है। क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बताऊं, वेल्डिंग में कुछ गैस वेल्डिंग करते हैं, जैसे ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग और, और कई तरह का गैस का यूज करते हैं, वो हार्मफुल। कार्बन वेल्डिंग भी कर किया जाता है, तो उन सभी गैस अगर आपके अंदर चल जाएगा तो दिक्कत होगा।
इसके अलावा आप क्या करते हो, एप्रन, एप्रन यानी कि आप ग्लव्स पहनते हो, हेमलेट, आपका हेलमेट पहनते हो, शू पहनते हो, और उसके अलावा कई और चीज़ों का आप जो, अ, गॉगल्स पहनते हो। इसके अलावा आप एप्रन पहनते हो यानी सूट पहनते हो, स्पेशल डिजाइन किया जाता है ताकि कभी भी अपने आप को चोट ना हो और अपने आसपास के और वर्कर को चोट ना हो, क्योंकि उससे जो चिंगारी, जो फ्यूम्स निकलता है, जो आर्क जनरेट होता है, उसके वजह से भी आप जल सकता है आपका हैंड वगैरह। तो ये सभी चीज़ के बारे में मैंने आपको बताया था। अब बात करते हैं क्या कि ठीक है सर, वेल्डिंग के बारे में मुझे और कुछ चीज़ों के बारे में बताइए। सबसे पहली बात मैंने कहा था ये सेकेंडरी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है और sometime it's called final process. लेकिन फाइनल कोई जरूरी नहीं होता, फाइनल मतलब एकदम लास्ट में कर रहे हैं, कर सकते हो सकता है कि सब चीज करके, जैसे मैं समझाता हूं कब फाइनल होगा। सबसे पहले आपने कास्टिंग किया है ना, मान लेते हैं कि ये दोनों जो रड बना हो ना, ये दोनों मेरा रड्स है और ये रड किसका, कास्ट आयरन का है। ऑब्वियसली बात है कास्ट आयरन जो है, है ना, cast, but sir mechanical study only metal, हाँ हाँ ये बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप राम, उसके अकॉर्डिंग सही है, है ना। देखो मेरे बात समझना, आपको हर एक चीज पता होना चाहिए। As a, as a mechanical engineer और एज ए इंजीनियर आपको सिर्फ मेटल का अधिकतर यूज करते हैं, most of the case, most of the case में बात कर रहा हूं, मेटल का यूज करते हैं। उसके बाद एलॉय का और कुछ हम लोग पॉलीमर वगैरह का यूज करते हैं, है ना, प्लास्टिक का। सबसे ज्यादा मेटल का यूज करते हैं, सब मशीन में देख लो, सब तरह का इक्विपमेंट, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पूरी तरह से मेटल पे डिपेंडेंट है पूरी तरह से। तो आप बोल सकते हो कि मेटल हम लोग को मेटल वेल्डिंग ही पढ़ना मेनली। लेकिन जब मैं ज्वाइनिंग का बात करता हूं तो आपको ये थोड़ा सा दिमाग में रखना चाहिए कि अगर ऐसा कोई पूछे तो आपको जवाब उस तरह से स्मार्ट देना चाहिए कि it's a process of joining, तो you can join anything, जो आप ज्वाइन कर सकते हो। तो उस कंडीशन में मेटल नहीं नॉन मेटल भी आ सकता, कोई भी मटेरियल आ सकता है, बस इतना ही। ये मैं पूरा रिजिडली नहीं बोल रहा हूं कि वही है ना, तो आपका बिल्कुल भी स्टेटमेंट वो भी सही है। हाँ मैं क्या बात कर रहा था, सपोज करो आपका ब्रास, ये ब्रास का बना हुआ है। अच्छा एक चीज बताओ आप लोग कि ब्रास जो होता है, ब्रास, ब्रास किससे किसके मिलकर बना रहा था, आपने मुझे बताइए। कॉपर और जिंक से मिलकर बना रहा था, क्या मैं सही हूं? कॉपर और जिंक, और कॉपर और जिंक को क्या करोगे, ये मेरा कॉपर रहा, ये मेरा जिंक रहा, क्या कॉपर जिंक को ऐसे मिलाने से मिल जाएगा? नहीं ना। अगर आप ब्रास बनाना चाहते हो कॉपर जिंक से, तो दोनों को आपको मेल्ट करना पड़ेगा और मेल्ट करके आपको मिलाना पड़ेगा, क्योंकि आप भाई आप बोलेंगे सर जी वेल्डिंग से दोनों को जोड़ दो, तो my dear student अगर आप वेल्डिंग से दोनों को जोड़ोगे तो ये रहा मेरा कॉपर अलग और ये रहा आपका जिंक अलग, ये तो दिख रहा कि दोनों अलग अलग है। आपको एक ही प्रोसेस है जिसके थ्रू से आप एलॉय को बना सकते हो। ये मैं आपको बताया अभी था, कास्टिंग का एडवांटेज मैंने बताया था कि कास्टिंग के थ्रू ही, कास्टिंग के थ्रू ही आप दोनों को बना सकते हो। कास्टिंग में क्या करते हो, दोनों को पिघाल देते हो, दोनों को आग से पिघाल दिए, दोनों मिक्स हो गया, एटम मिक्स हो गया। उसके बाद उसको कोई केविटी, जैसे मान लो कोई रेक्टेंगल जैसा पीस बनाना है तो इस तरह का रेक्टेंगल जैसा पीस बना लिए, इसे मोल्टन मेटल को उड़ेल दिए। जैसे मैं मोल्टन, मोल्टन मेटल को उड़ेल दिया और उड़ेल देने के बाद चारों तरफ चल गया और सूखने के बाद ये मेरा बन गया, रेडी हो गया प्रोडक्ट। जैसा शेप बनाओगे वैसा शेप बन के रेडी हो गया। तो आपने सबसे पहले कास्टिंग किया, क्योंकि देखो रड है, अच्छा रड, और आप कैसे बना, मान लो रड जैसा बना इस तरह से, ये मेरा ब्रास का पहला रड हो गया, ये दूसरा रड हो गया। अच्छा आपको पता होगा कि जब कास्टिंग करते हैं तो कास्टिंग में, में आपका सरफेस फिनिश खराब होता है।
मैं आपको पढ़ा चुका हूं कि कास्टिंग का सरफेस फिनिश गंदा मिलता है, गंदा मतलब कि सही नहीं मिलता, उबड़ खाबड़ मिलेगा, रफ सरफेस मिलेगा। तो आपको यहाँ करना पड़ेगा फिनिशिंग। तो कास्टिंग के बाद आप क्या किए, फिनिशिंग किए। एक तरह से फिनिशिंग क्या है, मेटल कटिंग है, क्योंकि मेटल को आप रिमूव करो, मेटल को कटिंग करके हटा रहे हो, ऊपर का एक पतला लेयर हटा रहे हो, लेकिन रिमूव तो कर रहे हो ना, तो यहाँ पे आपका मशीनिंग प्रोसेस भी हो गया, है ना। यहाँ मशीन देखना, आप मशीनिंग करके, अच्छा ठीक है, अब आपको रड को बेंड करना है, तो बेंड करने के लिए आप हीट या प्रेशर का अप्लाई करके बेंड करोगे, तो आप यहाँ पे क्या किए, आप यहाँ पे फॉर्मिंग भी कर दिए, क्या कर दिए, फॉर्मिंग भी कर दिए, तो कास्टिंग हो गया, मशीनिंग हो गया, फॉर्मिंग हो गया। अब क्या बचा, लास्ट बचा सर इन दोनों को रड को जोड़ना है, तो आप, आप लास्ट में करोगे क्या, इन दोनों को रड को जोड़ कर दो, वेल्ड कर दो, तो हो गया ना वेल्डिंग फाइनल प्रोसेस। लेकिन ये जरूरी नहीं था, हो सकता कि कोई मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में सबसे पहले कास्टिंग किया और कास्टिंग करने के बाद पहले वेल्डिंग कर लिया, और वेल्डिंग करने के बाद फिनिशिंग कर रहा है और फिर फॉर्मिंग कर रहा है, भाई कोई दिक्कत है। पहले आप पूरा रड को ऐसे जोड़ लिए सीधा करके लंबा सा, है ना, ये दो पीस में था, ये पहला पीस है, अगर मैं सबको हटाता हूं, सपोज करो कि ये दो पीस था, पहला पीस था, दो पीस था, ये दो पीस है, पहले आपने पहले ज्वाइंट ही कर दिया और ज्वाइंट करने के बाद आप फॉर्मिंग कर रहे हो, करो भाई, तो फिर ये सेकेंडरी, इसीलिए इसको सेकेंडरी कहते हैं, लेकिन प्राइमरी तो कतई नहीं होगा, और कास्टिंग हमेशा प्राइमरी में आता है, समझ रहे हो। चलिए इतना समझ गए, तो ये इसलिए मैंने कह दिया यहाँ पे, इसीलिए देखो यहाँ पे लिखा गया एडिशनल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में कास्टिंग आता है। एडिशनल, एडिशनल क्यों, क्योंकि जोड़ते हैं ना, और कास्टिंग, कास्टिंग कब, जब एलॉय का, वो भी एलॉय में, कास्टिंग को जीरो भी कहा जाता कब, इन केस ऑफ सिर्फ मान लो आयरन का कोई आप बना रहे हो, जैसे अगर मैं बोलूंगा सपोज करो मेरा घड़ी, ये घड़ी जो है ना आप लोग पता नहीं ये स्टेनलेस स्टील का रहता है, जैसे फास्टेग तो आज के टाइम पे हर कोई बच्चा पहनता, आप देखोगे ना यहाँ पे तो यहाँ लिखा रहता, मैं देखता तो था, यहाँ लिखा रहता स्टेनलेस स्टील, है ना, ये क्या रहता आपका स्टेनलेस, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एस एस स्टील, कभी आप देखोगे फास्टेग के पीछे में लिखा, देखो ना यहाँ पे, यहाँ पे अगर आपको नजर आ रहा होगा मैं आपको दिखवा देता हूँ, नहीं दिखाई देगा ना, यहाँ पे इस जगह पे लिखा रहता है S S steel, S S steel मतलब स्टेनलेस स्टील। अब एक चीज मुझे बताओ, जब मैं बोलता हूँ स्टेनलेस स्टील, स्टील और स्टील is an alloy, एक तरह से एलॉय होता है, किसका किसका एलॉय होता है, कार्बन का एंड आयरन का, बट इसके अलावा कुछ हम लोग अदर एलॉय एलिमेंट भी मिलाते हैं, जैसे क्रोमियम मिलाते हैं, टंगस्टन मिलाते हैं, वेनेडियम मिलाते हैं, आपका और कई चीज मिलाते हैं, जिंक मिलाते हैं। क्यों? इसके प्रॉपर्टी को इन्हांस करने के लिए और हार्ड बनाने के लिए, क्योंकि प्योर मेटल बहुत ही सॉफ्ट रहता है, है ना। उसके अलावा आपको पता है कि स्टील मेरा जंग नहीं लगता, तो ये स्टील में भी कौन सा स्टील है, stainless steel, S S steel. Stainless steel मतलब जंग रोधी स्टील, स्टील में जंग नहीं लगना चाहिए, जबकि लोहा में जंग लगता है, इसीलिए मैं इसमें मिलाया जाता है आपका क्या, क्रोमियम। क्रोमियम क्या करता है, कोरोजन रेजिस्टेंस, ये जंग नहीं लगने देता है। इसके अलावा टंगस्टन, जिसको डब्ल्यू से दिखाते हैं, टंगस्टन क्या होता है, ये हाई स्ट्रेंथ बनाता है, मजबूत बनाता है, गर्मी में भी खराब नहीं होगा। ये सभी के और एलिमेंट रहते हैं। अब बताओ इन सबको कैसे मिलाएंगे, तो यहाँ पे फिर से क्या करेंगे, कास्टिंग करेंगे।
क्या करें, कास्टिंग करेंगे। तो ये तो हो गया क्या मेरा, कास्टिंग में एलॉय कर रहे हैं तो इसको बोल देंगे एडिशनल, एडिशनल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। लेकिन अगर कोई चीज को सिर्फ और सिर्फ लोहा का बना रहे हैं तो लोहा को क्या बोल दूँगा, जीरो प्रोसेस कास्टिंग में जीरो, क्योंकि वहाँ पे आप दूसरा मटेरियल को ऐड नहीं किया, बस लोहा को लिया, लोहा का पिघाला बनाए। तो क्या आपने कोई अदर मटेरियल को ऐड किया लोहा के अलावा? नहीं ना, तो उसको बोलेंगे जी, कास्टिंग जीरो प्रोसेस हो गया। ठीक है, समझ गए, ठीक है। लेकिन एडिशनल में मेरा वेल्डिंग हंड्रेड परसेंट आएगा, क्योंकि यहाँ पे आप दो चीजों को वेल्ड कर रहे हो, दो चीजों को वेल्ड कर रहे हो तो आराम से आएगा कि दो पीसेस को जोड़ रहे हो तो एडिशनल है, हंड्रेड परसेंट एडिशनल है। दो रोड को जोड़ रहे हो तो एडिशनल है, जोड़ रहा, जोड़ के ज्यादा बड़ा बन गया मेरा, राइट। तो एडिशनल पहले मान लो ये था जितना भी एक केजी का था, ये भी एक केजी का, ये भी एक केजी का, मिल के दो केजी का हो गया, तो आपने ऐड करा, ठीक है। चलिए गुरुदयाशील बोल रहे हैं S S three zero four, S S three one six में डिफरेंस क्या हो, हो रहा। देखो मटेरियल साइंस आपका आएगा, उसमें मैं आपको क्लियर कर दूँगा, है ना। Low carbon steel, high carbon steel, medium carbon steel, आपका डेड माइल्ड स्टील, और स्टील में भी कई तरह का और होता है जिसमें आप यहाँ पे बोल रहे हो स्टेनलेस स्टील वगैरह, तो आप बिल्कुल अभी टेंशन ना लो गुरुदयाल, है ना। वॉच मेरा फास्ट ट्रैक का, नॉर्मली फास्ट ट्रैक का है ना, फास्ट ट्रैक आप देख सकते हो, या आप देखोगे ना फास्ट ट्रैक कोई पहनेगा तो स्टेनलेस स्टील, वैसे आज के टाइम पर अधिकतर घड़ी फास्ट स्टेनलेस स्टील का ही आता है। अच्छा ठीक है, चलो तो आप गुरुदयाल जब मैं आपको मटेरियल साइंस भी है, आप टेंशन ना लो, तब मैं आपको बताऊँगा। अभी अगर मटेरियल साइंस पढ़ाने लगा, अभी बहुत सारे प्रॉपर्टी होता है मटेरियल का, वे आपका होता है क्या का, जैसे होता है elasticity, ductility, malleability, creep, fatigue, strength, है ना, तो बहुत सारा प्रॉपर्टी होता है। खैर अब बात करते हैं एडिशनल हो गया वेल्डिंग एंड कास्टिंग एक तरह से जीरो हो गया, एलआई के लिए आपका पॉजिटिव हो गया। और सब्ट्रैक्शन का बात करेंगे तो मशीनिंग, क्योंकि मटेरियल को हटाते हैं तो ये हो गया मशीनिंग, ग्राइंडिंग मिलिंग एग्जांपल हो गया। और जीरो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस फॉर्मिंग, क्योंकि फीट का अप्लाई करके आप शेप एंड साइज को चेंज कर रहे हो, तो यहाँ पे मेरा क्या मतलब है वेल्डिंग से, और वेल्डिंग क्या है, पहली बात वेल्डिंग मेरा एडिशनल और वेल्डिंग है मेरा सेकेंडरी, ये क्लियर हो गया। अगर इतना चीज क्लियर हो गया तो आगे बढ़ते हैं। सर डिजाइन टैग में देख रहा था, अच्छा डिजाइन टैग में हूँ मैं, देख रहा था आईएसआई नाइस, ऐसा नाइस, क्या बोल रहे डियर, नहीं समझ आया। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ फिर मैंने बात करा था क्लासिफिकेशन के बारे में। अब जो बच्चा पहला लेक्चर ये देख चुका है ना, वो थोड़ा रिवीजन कर लो, है ना, क्योंकि एक म, कुछ सेकंड वाले बैच फ्रेश बच्चे हैं और वो बोल रहे थोड़ा सा बता दिए सर नहीं देखा कोई, तो आप भी अगर आपका रिवीजन हो रहा है तो वेरी गुड थिंग। मैं हमेशा बोलता हूँ स्टूडेंट को, जब तक आपका जॉब ना लग जाए, जब तक आपके पास ज्वाइनिंग लेटर ना आ जाए, देखो ऑब्वियसली बात है, अगर आप इसको पढ़ लेते, पहले भी पढ़ लिए तो रिवीजन कहीं ना कहीं करते हैं, तो मैं आपका रिवीजन करा रहा हूँ, इससे बेटर और क्या हो सकता है। अगर आप खुद से रिवीजन करते हो तो मैं ही आपका रिवीजन करा देता हूँ, तो अगर आप ड-, डबल भी बार देख रहे हो तो ये आपका फायदा ही होगा, लॉसेस नहीं है, चीजों को और समझे हो, राइट। चलिए फिर मैं बात करता क्या ज्वाइनिंग के बारे में, ज्वाइनिंग प्रोसेस का क्लासिफिकेशन, क्योंकि वेल्डिंग मेरा ज्वाइनिंग में आता है, तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि वेल्डिंग ज्वाइनिंग कितना तरह का होता है। मेनली हम लोग इंजीनियरिंग फील्ड है तो अधिकतर मैं जो भी बात करूंगा वो इंजीनियरिंग के एक्सपर्ट से बात करूंगा, उसी के एरिया से बात करूंगा। तो ज्वाइनिंग प्रोसेस को मेनली हम लोग दो भाग में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट मेरा होता है sir you are teach Very well, thank you so much Shubham, thank you so much. तो यहाँ पे ज्वाइनिंग बेसिकली हम लोग दो भाग में डिवाइड करते हैं। देखो मेरा ये टारगेट होता है, इसलिए मैं जब भी मेरा हेल्थ खराब होता है मैं क्लास नहीं लेता हूँ। आप देखोगे मैं दो घंटा पढ़ाऊँ, एक घंटा पढ़ाऊँ, मैं फुल एनर्जी के साथ पढ़ाता हूँ, बिकॉज मेरा ये मोटो है कि जब टीचर जो पढ़ाए वो अगर, अगर एनर्जी भरा नहीं रहेगा तो सामने वाला स्टूडेंट कैसे एनर्जी भरा रहेगा, क्योंकि हो सकता है स्टूडेंट कोई सो सो के देख रहा है ना, कोई किसी का किसी बात से अपसेट है, दिमाग खराब है, उसको पढ़ने का मन नहीं है, तो मेरा काम है कि अगर पढ़ने का मन नहीं है फिर भी उसको मोटिवेट करा के पढ़ाना, है ना। और अगर वो मु-, मान लो सो सो के देख रहा, नींद आ रहा है, तो मैं ऐसा बोलूँ, इतना पढ़ाऊँ मेहनत से, वो बच्चा का नींद खुल जा रहा हो, ध्यान दे क्लास में। ये नहीं कि मैं खुद सो सो के पढ़ाऊँ कि चलो ये हो रहा है, वो उसको बेचारा को अगर नींद नहीं आ रहा है ना, अगर वो पानी मार के देख रहा तो सो जाएगा, ऐसा पढ़ाते। सो उस तरह नहीं, थोड़ा एनर्जी भरा होना चाहिए। और वैसे भी आपका करियर बनाएगा। मैं यहाँ पे कोई डांस हो तो है नहीं, है ना, क्योंकि ये चलो ना नहीं देखे तो नहीं देखे, क्या फर्क पड़ता है, इससे आपका करियर बनता है, आपका लाइफ सुधरता है। तो ये आपको पूरी तरह से आने वाले जनरेशन के लिए सुधार देगा। तो इट्स बहुत बड़ा ह्यूज बात है पढ़ाई करना और अच्छे से पढ़ना ताकि जॉब लगे, और सेमेस्टर के लिए भी नहीं पढ़ रहे हो, आप जॉब के लिए पढ़ रहे हो, तो ये बहुत ही बड़ी बात है ना। अच्छा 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 अच्छा, लग्जरी वॉच ब्रांड, अच्छा अच्छा, ओके ओके। देखो मैं उतना लग्जरी तो नहीं पहनता हूँ डियर, <laughs> ठीक है। अब आप लोग पे डिपेंड करता है, आप लोग पढ़ोगे, आप लोग रिव्यू अच्छा दोगे और स्टूडेंट आएंगे और ऐसे आ जाएंगे, है ना, तब शायद कुछ अच्छा होगा। खैर मैं यहाँ क्या बात कर रहा हूँ, ज्वाइनिंग प्रोसेस कितना तरह का होता है। तो एक होता है मेरा मैकेनिकल बॉन्डिंग, क्योंकि ज्वाइन माना बॉन्ड करना, एक होता है एटॉमिक बॉन्डिंग। देखो यहाँ पे बॉन्डिंग क्यों लिया गया, बे-, बेसिकली ज्वाइनिंग हम लोग करते कैसे हैं। देखो मान लो दो प्रोसेस को मैंने अभी जस्ट बात करा था कि ज्वाइनिंग जो हम लोग करते हैं, ज्वाइनिंग जो किया जाता है, मैंने कहा था या तो हीट के थ्रू या प्रेशर के थ्रू दो पीसेस को जोड़ रहे हो। तो मेनली यहाँ पर होता है एटम आपस में फ्यूज करना, आपस, जैसे ये मान लो, समझ लो मेरा कि ये समझ लो मेरा कॉपर है और स्टील है और इन दोनों को मैं वेल्ड कर रहा हूँ, तो दोनों का जो एटम होता है ना, मॉलिक्यूल्स, वो फ्यूज होना चाहिए, जुड़ जाना चाहिए। ये नहीं कि फेविकॉल लगा के जोड़ दो, वैसे उसको भी, उसमें भी आ जाता है ज्वाइनिंग में। अभी देखो कोई सारा बच्चे बोले थे ना कि सर जी क्या आपका वेल्डिंग में मेटल ही होगा। देखो मैं अभी आपको एग्जाम्पल एक बताता हूँ। वेल्डिंग में देखो एटॉमिक बॉन्डिंग में क्या आता है आपका एडेसिव बॉन्डिंग। एडेसिव बॉन्डिंग मतलब समझ रहे हो ना, देखो एक मैं हटा देता हूँ। एडेसिव बॉन्डिंग मतलब मैं बता रहा हूँ, फेविकॉल से आप जोड़ते हो ना, पेजेस को फेविकॉल से जोड़ा जाता, वो भी आएगा, वो भी आएगा वेल्डिंग में, वो भी ज्वाइनिंग प्रोसेस में आता है, वो भी ज्वाइनिंग प्रोसेस में आता है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे क्या बात कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूं कि मैंने कहा था क्या, वेल्डिंग मतलब हीट एंड प्रेशर का अप्लाई करके जो आपका एटम्स वगैरह है वो आपस में फ्यूज हो जाए। वो दो तरह से फ्यूज हो सकता है, कौन कौन सा प्रोसेस अब देखना यहाँ से, उसी के मर या तो मैकेनिकल बॉन्डिंग या एटॉमिक बॉन्डिंग। इसलिए बॉन्डिंग अभी मैं आपको समझ आ जाएगा कैसे फ्यूज होता है। जैसे हीट लगाओ तो हीट करके वो तो दोनों मेल्ट ही हो जाएगा, मेल्ट करके दोनों का एटम, इधर का मान लो कास्ट एंड स्टील है वो पिघल गया, आपस में फ्यूज हो गया। या दूसरा तरीका क्या है कि आप इसको दोनों को फ्रिक्शन, जैसे आप हाथ को रगड़ो ना तो गर्म हो जा रहा है, गर्म हो जा रहा है, उसी तरह मेटल को जब फ्रिक्शन देते हो, दोनों को रगड़ाते हो, एक के ऊपर एक को घुमाते हो जोर जोर से, तो गर्म हो जाएगा। गर्म होने से क्या होगा, उसके मॉलिक्यूल्स, एक चीज ध्यान रखना कि जब भी कोई चीज गर्म होता तो उसके अंदर का जो इलेक्ट्रॉन रहता, मॉलिक्यूल्स रहता, वो उस सरफेस से उठने लगता, दूर हटने लगता है। इसलिए कोई चीज को गर्म करने से एक्सपेंड होता है, गर्म करने से कोई फैलता क्यों है कि ये मॉलिक्यूल्स दूर हटने लगता है, सरफेस को छोड़ने लगता है। तो जब गर्म होता है तो सरफेस छोड़ने लगता है, उसके वजह से ये भी सरफेस छोड़ेगा, ये भी सरफेस छोड़ेगा। उसी टाइम पे पीरियड में प्रेशर अप्लाई करते हैं तो आपस में जुड़ जाता है, ज्वाइन हो जाता है, समझे। इसीलिए कहा जाता है कि ज्वाइनिंग में मटेरियल का मेल्ट करना इट्स नॉट इंपॉर्टेंट। चलिए तो हम लोग देखिए क्या ज्वाइनिंग दो तरह का होता है, मैकेनिकल बॉन्डिंग, एटॉमिक बॉन्डिंग। अगर मैं बात करता हूँ मैकेनिकल बॉन्डिंग का एग्जांपल क्या है, क्या है सर, तो अगर मैं मैकेनिकल बॉन्डिंग का बात करता हूँ तो एक होता है मेरा नट एंड बोल्ट जॉइंट, एक होता है मेरा रिविटेड जॉइंट, एक होता है स्टेपल और एक होता है श्रिंक फिट्स। अब इसमें भी दो भाग में इसको डिवाइड करा गया है। एक भाग क्या है कि एक भाग को कहा जाता है टेम्पोररी जॉइंट, एक को कहा जाता है परमानेंट जॉइंट। टेम्पोररी जॉइंट क्या होता है कि इसमें देखना बहुत ध्यान से, टेम्पोररी जॉइंट में क्या होता है कि अगर इसको आप तोड़ोगे, डिसमेंटल करोगे, खोलोगे, फिर से एक बार जॉइंट हो जाने के बाद खोलोगे, तो खोलोगे ना जब, तो इसमें क्या होता है डियर स्टूडेंट, जरूरी नहीं होता है कि मेरा, जैसे मैंने कहा फ्यूज हो जाता, फ्यूज हो जाता, तो जरूरी नहीं कि इसमें मटेरियल फ्यूज हो गया है, ये अलग भी रहता, आराम से अलग हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं। इसीलिए कहा जाता है इसको मैकेनिकल बॉन्डिंग विद मतलब मैकेनिकल इक्विपमेंट के थ्रू आपस में जुड़ा रहता है। इसमें एटम फ्यूज नहीं होता है, इसमें एटम फ्यूज नहीं होता है, इसलिए रखा गया मैकेनिकल बॉन्डिंग। मैकेनिकल मतलब जानते हो ना, मशीन, मशीन से जोड़ा गया। जैसे नट एंड बोल्ट, आप नट एंड बोल्ट को जोड़ो और लगाओ, खोलो लगाओ खोलो लगाओ। क्या कभी डिसमेंटल जब खोल रहे हो, जब जोड़ रहे हो तो ठीक है, डिसमेंटल करो खोल रहे हो तो क्या टूटता फूटता नहीं टूटता ना, तो इसको रखा गया परमान टेम्पोररी जोन में, टेम्पोररी जोन में। लेकिन इसके बाद जितने भी एग्जाम्पल है, चाहे मैं बात कर रहा हूँ रिविटेड जॉइंट का, स्टेपल जॉइंट का, श्रिंक फिट का, ये भी मैकेनिकली बॉन्ड रहता है। मतलब कि रिविटेड क्या होता है, इस तरह का रिविटेड रहता है, ऐसा रिविटेड रहता है, है ना। आप देखते हो ना शू वगैरह में लगा रहता है रिविटेड जॉइंट, जूता वगैरह बेल्ट वगैरह कई तरह का देखते हो, उसमें क्या करा जाता है किस तरह पीठ के अंदर में डाला जाता है तो वो रिबिट हो जाता है। तो उसको जैसे आप खोलोगे, वो भी मैकेनिकल जॉइंट है, खोलोगे लेकिन जैसे डिसमेंटल करोगे वो टूट जाएगा, मतलब वो रिबिट आपका खराब हो जाएगा, आपको सेकेंडरी और एक बार रिबिट लगाना पड़ेगा, तो हो गया पर, परमानेंट जॉइंट। परमानेंट मतलब अगर आप खोलोगे तो टूट फूट जाएगा, वो बर्बाद हो जाएगा। सिंपल स्टेपल आप लगाते हो ना, चलिए रोलेक्स पहनो, thank you so much sir, आप हम मैं तो विश कर रहा था आप रोलेक्स पहनो, thank you, thank you dear. आप लोग जॉब लो, अगर आप जॉब लोगे, जितना स्टूडेंट जॉब लोगे तो ऑब्वियसली बात है बोला जाएगा ना सर कहीं ना कहीं आप अच्छा पढ़ाए तो जॉब लेंगे। आप लोग जितना अच्छा पढ़िएगा, देखो यहाँ पे आपका जॉब लगना ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मेरा रोलेक्स पहनना। आप लोग जॉब लोगे तो मैं रोलेक्स पहनूँगा, है ना, क्योंकि आप अगर प-, कहीं ना कहीं अगर उतना तरक्की करोगे तो कहीं ना कहीं क्रेडिट तो मुझे भी मिलेगा कि मैंने कुछ करा ढंग का, राइट। चलिए तो जैसे स्टेपल की बात करेंगे, स्टेपल क्या होता है, आप पेज को जोड़ते हो, है ना, तो जैसे आप एक बार खराब हो जाता है तो उसको निकालते हो, क्या उसको फिर से यूज करते हो, उसको फेंक देते हो, तो भी आपका क्या होगा, परमानेंट आ गया। मतलब डिसमेंटल करेंगे अगर वो टूटता फूटता फिर से यूज नहीं कर पाते हो तो वो परमानेंट में आ जाएगा। इसे श्रिंक फिट, श्रिंक फिट क्या होता है, इस तरह का एक पीस होता है, दोनों को आपस में क्या करा जाता है, जोड़ा जाता है, तो श्रिंक फिट भी एक बार यूज करने के सेकेंडरी यूज करेंगे तो टूट फूट जाता है। तो ये हो गया मेरा क्या, मैकेनिकल बॉन्डिंग। क्यों मैकेनिकल बॉन्डिंग का, इसमें जो बॉन्ड होता है वो मैकेनिकली होता है, मशीन के द्वारा जोड़ा। लेकिन अब बात करते हैं एटॉमिक बॉन्डिंग।
यहाँ जो बॉन्ड होता है मेनली हम लोग को यही रीजन इंपॉर्टेंट है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए नहीं है, है ना, क्योंकि अधिकतर हम लोग करते हैं फ्यूज, जैसे मैंने कहा हीट या प्रेशर का यूज करके फ्यूज हो जाता है। यहाँ पे एटम पूरी तरह से फ्यूज होता है, मतलब कि अगर आप उसको अलग करना चाहोगे ना भाई साहब, तो वो आपका मतलब वो बर्बाद हो जाएगा। वो नहीं बोलता कि मेरे लास्ट से गुजरना पड़ेगा, वो ऐसा कहानी है एटॉमिक बॉन्डिंग का। एटॉमिक बॉन्डिंग अगर एक बार वेल्डिंग आपने कर दिया, ज्वाइनिंग कर दिया, तो बोलेगा अगर मुझे तोड़ना चाहोगे तो मेरे लास्ट से गुजरना पड़ेगा, मतलब फिर से मैं ज्वाइंट होने वाला नहीं हूँ, मुझे फिर से वेल्ड करना पड़ेगा। तो वो यानी इसमें जितने भी आपका ज्वाइंट आता है सबका सब मेरा परमानेंट होता है, सबका सब क्या होता है मेरा परमानेंट इसमें ज्वाइंट होता है, जिसमें से आता है इसको हम लोग डिवाइड करते हैं तीन भाग में, solid state welding, liquid state welding और आपका एलाइड प्रोसेस। सॉलिड स्टेट में क्या हो जाता है कि इसमें तीन एग्जांपल आता है, कोल्ड वेल्डिंग और आ जाता है फ्रिक्शन वेल्डिंग और आपका फोर्ज वेल्डिंग। कोल्ड वेल्डिंग मतलब ठंडा, मतलब यहाँ पे प्रेशर का अप्लाई करके हम लोग जोड़ते हैं, लेकिन प्रेशर का भी अप्लाई करेंगे वही बात है, फ्रिक्शन की वजह से वो क्या हो जाता है, वाइब्रेट करने लगता है मॉलिक्यूल्स, मतलब सरफेस को छोड़ने लगता है, और जैसे छोड़ने लगता है प्रेशर अप्लाई करके जुड़ जाता है। तो कोल्ड वेल्डिंग, इसका एग्जांपल बात करेंगे तो pressure welding, ultrasonic welding, diffusion welding, explosive welding, roll welding और कई तरह। अभी मैं आपको बेसिक समझा रहा हूँ और अभी इसके बारे में डिटेल में समझेंगे। उस तरह फ्रिक्शन वेल्डिंग, फ्रिक्शन के थ्रू, और फोर्ज, फोर्ज मतलब जो लोहार करता है हथौड़ा पीट पीट के करता है गर्म करके, वो भी एक तरह से वही है, गर्म करने से क्या होता है मटेरियल मूव करने लगता है, वाइब्रेशन होने लगता है और उसी को पीट पीट के उसको फेल मतलब अलग फॉर्म में ढाला जाता है। ये हो गया सॉलिड स्टेट वेल्डिंग। अच्छा, सॉलिड स्टेट वेल्डिंग का मतलब क्या है, इसका समझ समझना कि इसमें जो एटम होता है उसको मेल्ट होना इंपॉर्टेंट नहीं है, melting is not important, not important, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मेल्ट नहीं है, बस वाइब्रेट कर जाए और फ्लो कर जाए मटेरियल जो है ना, मटेरियल का मॉलिक्यूल फ्लो करे, उसके वजह से हम लोग प्रेशर अप्लाई करके उसको हम लोग अलग अलग शेप एंड साइज में ढाल सकते हैं, ये है। अब बात करें लिक्विड स्टेट वेल्डिंग, नाम से पता चलता है कि लिक्विड स्टेट वेल्डिंग में जो मेरा मटेरियल रहेगा, जो मॉलिक्यूल्स रहेगा, इतना हीट देंगे, इतना हीट देंगे कि वो मटेरियल मेल्ट कर जाएगा। तो यहाँ पे जॉइंट के लिए मटेरियल का मेल्ट करना इंपॉर्टेंट है, joint melt is important. Joint जहां करेंगे उसके लिए मटेरियल का मेल्ट होना इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए इसको कहा जाता है फ्यूजन वेल्डिंग, मतलब फ्यूज हो जाना, पूरी तरह से मेल्ट होके फ्यूज हो जाता है दोनों चीज, राइट। तो इसको कहा जाता है फ्यूजन वेल्डिंग। अब फ्यूजन में भी दो तरह का इंपॉर्टेंट है, वैसे कई तरह का आता है, लेकिन दो सबसे इंपॉर्टेंट है। उसमें क्या क्या आता है, पहला हो जाता है मेरा इलेक्ट्रिक वेल्डिंग और दूसरा आ जाता है मेरा केमिकल वेल्डिंग। अब इलेक्ट्रिक वेल्डिंग में क्या था, जिसमें हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का यूज करते हैं, करंट का यूज करते हैं, जिसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट है आर्क वेल्डिंग, मतलब आर्क को जनरेट करके इसमें इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड लेते हैं, एक कैथोड एनोड लेते हैं, एक को इलेक्ट्रोड बोलते हैं, एक को वर्कशीट बोलते हैं, दोनों में सर्किट जोड़ देते हैं, करंट फ्लो करते हैं। वही करंट के थ्रू क्या होता है, इलेक्ट्रोड से क्या होता है कि मेरा जब गर्म होता है तो गर्म होता है तो इलेक्ट्रॉन छोड़ने लगता है, इलेक्ट्रॉन छोड़ने लगता है वाइब्रेशन के थ्रू, और वो मेरा एक पॉजिटिव नेगेटिव देते हैं और नेगेटिव से इलेक्ट्रॉन निकल के पॉजिटिव में आता है। मैं अभी आपको आगे समझाऊंगा। और जब आता है तो आपस में क्या होता है, हीट आता है, हीट के वजह से मेल्ट होता है, आपस में चिपक जाता है।
तो इसमें आर्क वेल्डिंग में कई तरह का वेल्डिंग आ जाता है। जैसे सबसे पहला हो जाता है मेरा सील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग, मतलब एस एम ए डब्ल्यू। फिर आ जाता है मिग और TIG, M I G T I G. M I G मतलब मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग और टी आई जी मतलब टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग। इस तरह आ जाता है एस ए डब्ल्यू यानी कि submerge arc welding, P A W मतलब इसको कहा जाता है प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग। इसी में आ जाता है आपका A H W hydrogen atomic welding और आ जाता है कार्बन आर्क वेल्डिंग, ए आपका क्या बोला जाता है उसको, सी ए डब्ल्यू भी कहा जाता है। इसके अलावा बात करेंगे रेजिस्टेंस वेल्डिंग, यहाँ पे रेजिस्टेंस का यूज किया जाता है। उसमें आ जाता है आपका spot welding, seam welding, projection welding. इसके अलावा आपका एच एफ आर डब्ल्यू, इसका मतलब हाई फ्रीक्वेंसी रेजिस्टेंस वेल्डिंग। उसके बाद फ्लक्स वेट वेल्डिंग और इंडक्शन वेल्डिंग। ये सब आ गया आपका किसमें, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग में। और अगर मैं बात करता हूँ किसके बारे में, केमिकल वेल्डिंग में। केमिकल में क्या करता है, केमिकल्स का यूज करेंगे, जैसे गैस का ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग, ऑक्सीजन और एसिटिलीन ये दोनों गैस है, ये केमिकल्स है, इसका यूज करके हम लोग क्या करते हैं, मेल्ट करते हैं। जैसे इसमें आ जाता है गैस वेल्डिंग सबसे इंपॉर्टेंट, इसमें कई तरह का गैस वेल्डिंग होता है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग, और कई तरह का इंपॉर्टेंट जो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसी में थर्मिट वेल्डिंग, ये थर्मिट वेल्डिंग का यूज कहाँ पे होता है बताइए, तो जो आप देखते हो ना रेलवे स्टेशन, रेलवे में पटरी को जो जोड़ा जाता है ना, वो वेल्डिंग से जोड़ा जाता है। कौन सा वेल्डिंग से, केमिकल वेल्डिंग में। और केमिकल में भी कौन सा, थर्मिट वेल्डिंग। और वो किसमें आएगा, फ्यूजन वेल्डिंग में आएगा, लिक्विड स्टेट वेल्डिंग में आएगा, परमानेंट में आएगा, एटॉमिक वेल्डिंग में आएगा, राइट। ये मैं सब आपको बता दिया। चलिए, और लास्ट आ जाता क्या, ये तो मैंने कहा क्या, इसके लिए जो मेरा मेटल है ज्वाइन करने के लिए मेल्ट होना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके लिए इंपॉर्टेंट है मेल्ट होना। अब अलाइड प्रोसेस में आता कुछ पार्ट मेरा मेल्ट होगा और कुछ पार्ट मेरा मेल्ट नहीं रहेगा। यस, थर्मिट। सर कितने क्लास में वेल्डिंग कंप्लीट हो जाएगा? अगर मैं वेल्डिंग का डिस्कस करता हूँ डियर स्टूडेंट, तो समझो कि पंद्रह के आसपास, पंद्रह घंटा में आपका क्लास हो जाएगा, पंद्रह में, है ना, पंद्रह आर, पंद्रह सोलह आर में आराम से मैं क्लियर करवा दूंगा आपको, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, राइट। तो क्लास को एंजॉय करो, आप सोचो नहीं ज़्यादा। अलाइड वेल्डिंग में क्या होता है कि कुछ पार्ट मेल्ट होता, कुछ पार्ट नहीं होता। जैसे एग्जांपल मैं समझा रहा हूँ, जैसे सोल्डरिंग, सोल्डरिंग करते हैं ना, अच्छा कोई बोल देता है कि सोल्डरिंग और वेल्डिंग में क्या अंतर होता है, क्योंकि दोनों ज्वाइनिंग प्रोसेस होता है, लेकिन भाई सोल्डरिंग भी ज्वाइन करता है, इसमें ज्वाइन होता है। याद करो सोल्डरिंग हम लोग यूज करते हैं इलेक्ट्रॉनिक पार्ट के लिए और वेल्डिंग करता है इलेक्ट्रिकल पार्ट के लिए। इलेक्ट्रिकल के लिए जैसे इलेक्ट्रिकल फैन हो गया, टीवी हो गया, इन सब में ज़्यादा वोल्टेज रहता है, इसके लिए ज़्यादा मेल्ट करने के लिए ज़्यादा हमको हीट और इलेक्ट्रिसिटी का जरूरत पड़ता है, है ना। वैसे वोल्टेज का तो नहीं, करंट ज़्यादा जरूरत पड़ता है मेनली, है ना। लेकिन बात करेंगे सोल्डरिंग के लिए ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट का जरूरत नहीं पड़ता, जल्दी पिघल जाता है, क्योंकि इससे हम लोग जोड़ते हैं कैसा, इलेक्ट्रॉनिक पार्ट, जिसमें कम से कम हीट लगता है, कम से कम हीट लगता है, राइट, यानी इलेक्ट्रिसिटी लगता है, कम से कम हीट में भी काम मेरा करंट में काम चल जाता है। अच्छा, और अंतर मैं बता रहा हूँ, सोल्डरिंग जब आप करते हो, yes thermite welding very popular in railway for welding tracks, yes. अब मैं जब सोल्डरिंग का बात करता हूँ, और एक फेमस क्या है सोल्डरिंग का अंतर आप देखोगे, जब आप सोल्डरिंग करते हो, ये तो सब हर बच्चा क्या हुआ, कहीं ना कहीं आपका मोबाइल खराब हो जाता, लेपी खराब हो जाता, कोई सर्किट खराब हो जाता, करते का एक सोल्डरिंग टॉर्च रहता है, एक आपका सोल्डर रहता है जिसको कहते हैं इस तरह का तार रहता है, व्हाइट कलर का वायर देखते हो तार रहता है, एक पेस्ट रहता है, एक पेस्ट रहता है, सबके बारे में डिस्कस करें क्यों पेस्ट यूज करते हैं। तो जो तार रहता है ना व्हाइट कलर का, वो मेल्ट होता है, समझो ये मेल्ट आपका होगा तो देखो कुछ पार्ट आपका मेल्ट हुआ, लेकिन मान लो कोई सर्किट को, फोन को जोड़ रहे हो, कोई चीज को जोड़ रहे हो, वो आपका मेल्ट नहीं होगा, सिर्फ यही मेल्ट होगा। इसको ऐसे करके क्या करता है, सोल्डर लेते हैं और मान लो ये वायर है, सपोज करो कि कैसे मैं समझाऊं कि सपोज करो कि ये आपका क्या वायर है, ये वायर है, इसको आपने क्या करा, ये सोल्डर लिया, यहाँ पे मेल्ट किए और जाके जहाँ जॉइन वेल्डिंग सोल्डरिंग करना वहाँ जाके सोल्ड कर दिए, राइट। फिर बोलोगे सर जी जहाँ वेल्ड करते हैं ना, मेल्ट करते हैं, सोल्डर करते हैं, वहाँ कुछ पिघलता है, वो पहले का जो ये सोल्डर है ना वो पिघलेगा, लेकिन जो आपका वर्कपीस है वो नहीं पिघलता। इसीलिए अलाइड प्रोसेस, कुछ आपका इस तरह सॉलिड जैसा, कुछ लिक्विड जैसा, समझ आया? ये यहाँ पे आ जाता है। इसमें क्या क्या आ जाता है, सोल्डरिंग, ब्रेजिंग, ब्रेजिंग और सोल्डरिंग में भी डिफरेंस थोड़ा होता है, मैं समझाऊंगा आगे चलकर। और एडेसिव बॉन्डिंग, एडेसिव मतलब फेविकोल को जोड़ रहे हो, फेविकोल में भी बोलेंगे सर फेविकोल कैसे जोइनिंग में आ जाएगा, इसमें कैसे मेरा एटॉमिक बॉन्डिंग हो रहा, क्योंकि जब एक पेज को आप दूसरे पेज को फेविकोल लेकर अगर जोड़ोगे तो क्या दोनों को अलग पर अलग करोगे पेज फट जाएगा, पहला चीज। और, और चीज क्या, भले कहीं और पार्ट्स अलग हो जाएगा लेकिन जहां जोड़ोगे वहां नहीं अलग होगा। दूसरा चीज इसमें क्या होता है कि एटम यानी कि पेज का जो पेज है ना, पेज का मॉलिक्यूल भीगने की वजह से वो भी क्या हुआ, मेल्ट हो जाता है, क्योंकि इसमें भी देखो एक पार्ट मेल्ट होता है, जो फेविकॉल है जहां पे जिस पेज में लगाते हो वो पूरी तरह से गीला गीला हो जाता है, सेकंड सूखा रहता है, चिपक जाता है, तो एक पार्ट मेल्ट हुआ एक पार्ट नहीं हुआ। उसमें भी एटॉमिक पूरा फ्यूज होता है, पेज का जो मॉलिक्यूल्स रहता है ना वो आपका छोटा छोटा पार्टिकल रहता है वो भी फ्यूज हो जाएगा। तो ये भी मेरा इसमें आ जाता है। मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गया। नाउ अब आगे बढ़ते हैं, ये एटॉमिक वेल्डिंग का ही बात कर रहे हैं। अच्छा हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एटॉमिक वेल्डिंग, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है एटॉमिक वेल्डिंग, मतलब यहाँ से लेकर ये वाला पार्ट पूरा इंपॉर्टेंट है। इसी चीज को यहाँ पे समझा गया, पूरा पार्ट यहाँ पे लिया। इसमें से भी सबसे इंपॉर्टेंट अगर मैं बात करता हूं तो सबसे इंपॉर्टेंट आपका आ जाता है क्या, फ्यूजन वेल्डिंग, ये इलेक्ट्रिक वेल्डिंग और chemical welding, this is very very important. और कुछ आपका आ जाएगा सॉलिड स्टेट वेल्डिंग में भी इंपॉर्टेंट, अल्ट्रासोनिक डिफ्यूजन वगैरह, फ्रिक्शन फोर्ज वगैरह, और इसमें सोल्डिंग ब्रेजिंग इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है, लेकिन ये वाला पार्ट पूरा इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। चलिए इतना आप लोग को समझ में आ गया होगा। नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, अच्छा कुछ अदर वेल्डिंग होता है। अब आप बोलेंगे सर जी इसको लिक्विड स्टेट क्यों लिखें, ये भी लिक्विड स्टेट में ही आता है डियर, लेकिन मैंने याद करो लिक्विड स्टेट को कितना भाग में डिवाइड करा था, दो भाग में। एक मेरा होता है इलेक्ट्रिक वेल्डिंग, एक होता है मेरा केमिकल वेल्डिंग। एक में करंट का यूज करते हैं, एक में केमिकल का यूज करते हैं। लेकिन इन सब में ना तो केमिकल का यूज करा गया है गैसेस का, और ना ही इलेक्ट्रिसिटी का। जैसे तो समझो electroslag welding, laser, laser, laser का यूज करा गया है, है ना, laser beam welding, electron beam welding. तो ये इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग ये सब ना, ना तो मेरा रेजिस्टेंस वेल्डिंग इलेक्ट्रिक वेल्डिंग में आता है और ना ही केमिकल वेल्डिंग में आता है। इसीलिए ये मेरा लिक्विड स्टेट वेल्डिंग होने के बावजूद भी अदर वेल्डिंग में रखा गया है, क्योंकि लिक्विड को हम लोग दो भाग में डिवाइड करें और दोनों में नहीं आ रहा है, तो ये तीनों भी अदर वेल्डिंग में कहा जाएगा। इसके भी बारे में हम लोग थोड़ा देखेंगे, भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप देखो बोलेंगे सर यहाँ पे आप कितना तरीका बताए, मैंने कहा आप लोग को एक तरीका जिसमें आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, है ना, सत्रह हो गया, अट्ठारह हो गया, उन्नीस बीस हो गया, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस और चार पाँच और है, है ना, तो लगभग चालीस तरह का वेल्डिंग है। तो क्या चालीस तरह का पढ़ोगे? नहीं, जितना इंपॉर्टेंट है, जितना कोर्स के लिए आप इंपॉर्टेंट है, जहां से आप गलती से भी क्वेश्चन ना छूटे, उतना मैं आप लोग को ट्राई करूंगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। नाउ अब बात करते हैं जॉइंट का। जॉइंट कितना तरह का? तो तीन तरह का जॉइंट होता है, एक होता है ऑटोजीनस, एक होता है होमोजीनस, एक होता है हेट्रोजीनस। देखो मैं पहले पढ़ा चुका हूँ एक बारी, तो मैं फटाफट रिवीजन करा देता हूँ, कुछ स्टूडेंट को बोर भी लग सकता है कि सर एक ही बार को क्यों रिपीट करा रहे हैं, है ना, लेकिन बोर स्टूडेंट इसलिए करा दिए। ऑटोजीनस में क्या होता है, no filler material use. Autogenous में क्या करते हैं कि इसमें कोई भी फिलर मटेरियल का यूज नहीं किया जाता है, जैसे spot welding, projection welding, friction welding, समझा, कोई फिलर मटेरियल का यूज नहीं करते हैं। होमोजीनियस में क्या होता है, फिलर मटेरियल तो यूज करते हैं लेकिन सेम कंपोजिशन का, मतलब कि मान लो यहाँ पे एक दो पीस को जोड़ा जा रहा है और ये दोनों का दोनों मेरा स्टील का है, स्टील का है, लेकिन हम चाहते हैं कि दोनों का मेटल मेरा ये जो पीस है ना ये गले ना, तो गले गल नहीं गले, मेल्ट ना हो, तो हम लोग एक्स्ट्रा एक फिलर लेते हैं, एक्स्ट्रा कोई इस तरह का पीस लेते हैं, ये भी मेरा स्टील का ही रहेगा, इसी को पिघाल के इस बीच में जो खाली जगह है ना इसको मेल्ट करके डाल देंगे और दोनों ज्वाइन हो जाएगा, लेकिन तीनों स्टील का हो जाएगा ताकि ये मेरा डिफरेंस ना हो। तो वही filler material use for the base metal, तो इसको कहा जाता है होमोजेनस, एक जैसा, है ना। ऑटोजीनस मतलब इसमें हम लोग क्या करते हैं, दो मेटल को जोड़ रहे हैं तो ये खुद मेल्ट हो जाता है, क्या हो जाता है, खुद ही मेल्ट होकर आपस में ज्वाइन हो जाएगा, इसको कहा जाता है ऑटोजीनस, खुद ही ऑटो में ही। और ये अगर स्टील का है या कास्ट आयरन का है या कुछ भी, ये अगर आयरन का है तो ये दोनों दोनों मेरा आयरन आयरन का ही था और ये दोनों खुद पिघल के ज्वाइंट हो गया, ठीक है, मेल्ट इसी को कर दिए, एक इलेक्ट्रोड को एक हम लोग बेस मेटल मान के। और हेट्रोजीनियस में क्या होता है कि इसमें भी फिलर मटेरियल यूज करेंगे, लेकिन जैसे मैंने स्टील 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 लिया था, इस बार फिलर मटेरियल मेरा कोई और चीज का होगा, क्या होगा, कोई और चीज का होगा। सपोज करो इस बार हम लोग क्या करिए, दोनों स्टील है, जो फिलर मटेरियल लिए है वो सपोज करो कोई और है, मान लो यहाँ पे आयरन है तो उससे हम लोग वेल्ड कर रहे हैं, तो ये हो गया क्या, filler material use for different composition. जैसे सोल्डरिंग और ब्रेजिंग में अलग होता है, है ना। आपका जो इलेक्ट्रॉनिक पार्ट रहता है वो कोई और चीज़ का बना था, कॉपर का रहता है या जिंक, जिंक नहीं कॉपर रहता है या एल्यूमिनियम रहता है, कोई और चीज़ रहता है, लेकिन आप वेल्ड जो कर सोल्डर यूज़ करते हो तो सोल्डर अलग रहता है। ये वह कहानी। होमोजीनियस में भी बात करेंगे तो ये सब एग्जाम्पल हो जाए, मिग टिग थर्मिट हो गया, ई एस एम हो गया और आपका एस एम ए डब्ल्यू हो गया। नाउ अब बात करते हैं क्या आर्क वेल्डिंग के बारे में। तो आज हम लोग आर्क वेल्डिंग के बारे में थोड़ा समझेंगे और मैं आपको समझाऊंगा कि आर्क वेल्डिंग आखिर इसका प्रिंसिपल क्या कहता है। अच्छा एक चीज़ आप लोग मुझे बताइए, थोड़ा सा मैं रोक के बोल रहा हूँ कि अगर आप लोग का क्लास जैसे अभी देखो 40 मिनट में रिवीजन भी कराते कराते ही हो गया, तो इसको कराऊंगा अब कम से कम मुझे 30 मिनट और चाहिए, तो आप लोग थोड़ा देर पढ़ोगे ना, डेढ़ घंटा अगर क्लास हो जाए तो कोई आपत्ति आप लोग रहोगे ना कम से कम कुछ स्टूडेंट। ऐसा ना रहे कि अभी जैसे 35 स्टूडेंट देख रहे, पहले 40 थे, 40 से 35 स्टूडेंट हो गए, अभी 32 हो गए, तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि आप लोग भाग जाओगे, रहोगे ना तो रहोगे तब मैं क्लास में अच्छा लगेगा, नहीं तो फिर अगले क्लास में आप लोग आओगे तो देख के आना प्लीज। चलिए ओके ओके ठीक है। तो आर्क वेल्डिंग डिस्कस करते हैं, क्योंकि सबसे पहले मैं किसको स्टार्ट कर रहा हूं मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे मैं सबसे पहले, जैसे मैंने कहा सबसे इंपॉर्टेंट आपका लिक्विड स्टेट वेल्डिंग है, जिसको फ्यूजन कहते हैं, फ्यूज हो जाता है। इसमें से स्टार्ट करना हम लोग इलेक्ट्रिक वेल्डिंग को, इलेक्ट्रिक में भी आर्क वेल्डिंग को। आर्क वेल्डिंग का कॉन्सेप्ट समझ गए तो आपका ये एक S M A W, M I G, T I G, साव, पा, पी ए डब्ल्यू और एस डब्ल्यू सब क्लियर हो जाएगा। मॉर्निंग ऑफिस भी है, नॉट पॉसिबल, आप पढ़ाइए कुछ देर, कुछ देर, ठीक है, नो सर नॉट पॉसिबल, ठीक है। तो ठीक है, मैं आर्क का डेफिनेशन बता देता हूँ, जितना देर हो जाएगा उसके बाद मैं छोड़ दूंगा, है ना। चलिए कम से कम ये टॉपिक तो क्लियर कर देना हो, एक बार खाली प्रिंसिपल बता देंगे, इसके बाद मैं छोड़ दूंगा। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो आर्क वेल्डिंग में डिस्कस करते हैं। चलो ठीक है, अभी जितना देर है तब तक देखते हैं कितना देर होता है, पंद्रह मिनट में, है ना। चलो देखो, अगर बात करें आर्क वेल्डिंग का कॉन्सेप्ट क्या होता है, होता यह है कि एक मेरा देखो इसमें दो इलेक्ट्रोड यूज करता है। अच्छा पहली बात समझना कि जो बोला जाता है इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड आखिर इलेक्ट्रोड होता क्या है, जिसके अंदर चार्ज होता है उसको इलेक्ट्रोड कहते हैं। पहली बात तो ये क्लियर रखना, positive negative charge not important, कुछ भी रहे, चार्ज अगर है तो उसको इलेक्ट्रोड कहेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, मान लो दो वर्क पीस को आपको जोड़ना है, तो एक आपका पहला वर्क पीस रहा ये वाला और दूसरा वर्क पीस रहा ये वाला, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल है, तो ये दोनों मेरे लिए वर्क पीस है। तो इन दोनों को इलेक्ट्रोड कहेंगे। दोनों को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड कहते हैं। ये इलेक्ट्रोड नंबर एक हो गया और ये आपका इलेक्ट्रोड नंबर दो हो गया, दो इलेक्ट्रोड है। बट जनरली क्या करा जाता है, इलेक्ट्रोड एक को नहीं बोला, एक को इलेक्ट्रोड कहा जाता है, एक को इलेक्ट्रोड कहा जाता है और एक इलेक्ट्रोड को वर्कपीस कहते हैं या बेस मेटल कहते हैं। बेस मेटल कहेंगे, वर्कपीस कहेंगे या जॉब कहेंगे, सब एक ही है। तो समझना दोनों इलेक्ट्रोड ही है क्योंकि दोनों में चार्ज पाया जाता है। अब इलेक्ट्रोड किसको कहते हैं ना, जिसमें आपका नेगेटिव रहता है, और नेगेटिव जिसमें रहता है उसको हम लोग बोलते क्या है, उसको कहा जाता है कैथोड। तो इसको कहा जाता है मेरा कैथोड और इसको कहा जाता है मेरा एनोड। तो एक हो गया मेरा एनोड इलेक्ट्रोड, यानी बेस मेटल को हम लोग एनोड इलेक्ट्रोड कह रहे हैं, क्यों, क्योंकि इसमें पॉजिटिव है। और इलेक्ट्रोड जो है उसको हम लोग नेगेटिव रहता है तो नेगेटिव को कहा जाता है कैथोड। तो एक इलेक्ट्रोड हो गया आपका क्या, कैथोड इलेक्ट्रोड, एक हो गया एनोड इलेक्ट्रोड। और एनोड इलेक्ट्रोड को क्या बोलते हैं, बेस मेटल कहते हैं, ठीक है। और जरूरी नहीं कि हर बार बेस मेटल पॉजिटिव होगा, ये नेगेटिव भी हो सकता है, अभी मैं मान के चल रहा हूं समझाने के लिए, ठीक है। तो मैंने क्या करा, एक इलेक्ट्रोड को मैंने कहा क्या, इलेक्ट्रोड आपका जो है वो मेरा कैथोड है, एक नेगेटिव है। एक को मैंने इलेक्ट्रोड को कहा इलेक्ट्रोड ही, एक को कहा मैंने बेस मेटल ही। अब कहानी स्टार्ट होता क्या, अब क्या करो, इसमें पावर सप्लाई करो, सर्किट जोड़ दो। तो मैंने सर्किट जोड़ा, सर्किट यहाँ पे जोड़ा, ये जोड़ा, ये जोड़ा, ये गया, और ये जाके दोनों को आपने सर्किट से क्लोज कर दिया। आप बोलेंगे सर यहाँ पे बीच में जो गैप है, अभी आपको पता चलेगा इसी गैप में तो आर्क ही जनरेट होगा, यही तो जादू होने वाला है। और ये जादू जो है ना बहुत ही शानदार है, आपको आज जान के मजा ही आ जाएगा कि अच्छा इस तरह से वेल्डिंग होता है। थर्टी मिनट में कुछ नहीं हो जाएगा सर, फिर भी ऑफिस जाते हैं।
नहीं नहीं, जितना होगा जितना होगा, आप मुझे एक घंटा तो टाइम दिया, अभी दस मिनट तो है ना, दस मिनट प्लीज ध्यान दो, बहुत सारा चीज आपको समझ में ऑटोमेटिकली आ जाएगा, ठीक है। अब देखो क्या होता है यहाँ पे, होता यह है कि आपका ऑब्वियसली बात है कि इलेक्ट्रॉन में पाया जाएगा इलेक्ट्रॉन, ढेर सारा इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, क्या होता है, ढेर सारा इलेक्ट्रॉन रहता है, ठीक है, इसमें इलेक्ट्रॉन रहता है। अब जैसे पावर सप्लाई होता है, मैंने क्या कहा था, जैसे पहली बात तो यहाँ पे देखो ये आपका नेगेटिव वाला रहेगा टर्मिनल, ये नेगेटिव पावर सप्लाई का नेगेटिव पावर सप्लाई है, है ना, नेगेटिव टर्मिनल है, नेगेटिव टर्मिनल को पॉजिटिव टर्मिनल, क्योंकि बेस मेटल पॉजिटिव जा रहा है, दोनों को जोड़ दिए, नेगेटिव को पॉजिटिव जोड़ेंगे। और जब पावर सप्लाई करते हैं, करंट सप्लाई होता है, तो ये जो इलेक्ट्रोड होता है नेगेटिव वाला इलेक्ट्रोड, इसमें पावर सबसे पहले जाता है, और पावर जब इलेक्ट्रिसिटी जाता है तो गर्म होता है, और जब वो हीट होगा तो मैंने क्या कहा था कि जब हीट होता है तो वो इलेक्ट्रॉन अपने सरफेस से छोड़ने लगता है। इलेक्ट्रोड से जो इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि ये नेगेटिवली इसको कैथोड माने हैं, तो कैथोड से कैथोड नेगेटिव है तो इसमें सारे इलेक्ट्रॉन है ना, वो अपना सरफेस को छोड़ने छोड़ने लगेगा हीट के वजह से, और इसी प्रोसेस को कहा जाता है थर्मियोनिक एमिशन। थर्मोनियोनिक एमिशन क्या होता है कि इसमें क्या होता है, जब पावर सप्लाई करते हो तो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से इलेक्ट्रोड से इलेक्ट्रॉन जो होता है वो उस सरफेस को छोड़ने लगता है। ये ग्रीन लाइट है वो हटा सकते हैं क्या पीडीएफ से? हाँ, पीडीएफ से हटा दिया जाएगा, जब आप पीडीएफ पढ़ोगे ना तो मैं इसको हटा दूंगा, ठीक है। अभी फिलहाल ध्यान दो, जब आपको पीडीएफ मिलेगा तो ग्रीन को मैं हटा दूंगा हाईलाइट को, ठीक है, ताकि कोई दिक्कत ना हो। अभी तो नहीं हट पाएगा क्योंकि एडिटेड है, बाद में हटा दूंगा। अभी आप समझो, अभी दिख तो रहा ना आप लोग को, ठीक है। अब देखो यहाँ से क्या होगा, इलेक्ट्रोड आपका छोड़ने लगेगा, ठीक है। और आप खुद सोचो जब आपका, ठीक है, प्रिंट आउट के लिए आप टेंशन ना लो, मैं उसके लिए हटा दूंगा। अब जब इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा यहाँ से नेगेटिव, तो नेगेटिव टर्मिनल कहाँ जाएगा, पॉजिटिव की ओर आएगा, तो ये जाएगा किधर, पॉजिटिव, यानी पॉजिटिव मेरा क्या, बेस मेटल, तो इलेक्ट्रॉन निकल के यहाँ पे आएगा। लेकिन बीच में क्या होता है, एयर गैप है, इसको कहा जाता है बीच में जो खाली जगह ना, जो मैं रेड कलर से दिखा रहा हूँ, यहाँ पे बीच में है एयर गैप, क्या रेड कलर से यहाँ पे बीच में एयर है वगैरह। अच्छा, अब कहानी क्या होता है डियर, समझना कि जब यहाँ से जब सरफेस को छोड़ के इलेक्ट्रॉन आता है ना, नेगेटिव इलेक्ट्रोड से आता है बेस मेटल की ओर, और बीच में एयर आता है, एयर से आकर स्ट्राइक करता है, टकराता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के अंदर अपना काइनेटिक एनर्जी होता है। क्या आता है, अपना काइनेटिक एनर्जी होता है, मतलब गति होता है, गति होता है, काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम बी स्क्वायर, अपना वेलोसिटी होता है, गति करता है, तो आके एयर से टकराता है। और जैसे एयर से टकराएगा ना, तो जो एक इलेक्ट्रॉन आके एयर पार्टिकल से टकराया, तो वो क्या होगा, एयर पार्टिकल एक इलेक्ट्रॉन में और एक आयन में कन्वर्ट हो जाता है। समझ में मेरी बात की नहीं कि पहले तो ये इलेक्ट्रॉन आ रहा था, इलेक्ट्रॉन की वजह से और एक इलेक्ट्रॉन और और एक आयन में कन्वर्ट हो गया, समझ रहे हो, मतलब वो आ रहा था कि नेगेटिव, लेकिन अब जो है ना एयर पार्टिकल से टकराने के बाद, स्ट्राइक करने के बाद, उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी, गति ऊर्जा, इसके वजह से एक और एक इलेक्ट्रॉन और एक आयन बन गया, एक और एक इलेक्ट्रॉन और एक आयन बन गया, मतलब अब जो है पॉजिटिव आयन और नेगेटिव इलेक्ट्रॉन दोनों बन गया।
अब क्या होता है, अब क्या होता है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये मेरा क्या करता है, आके टकराता है मेरा पॉजिटिव में। अब जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन है ये आके किसमें, नीचे मेरा बेस मेटल है तो ये आके बेस मेटल से टकराएगा। तो ये नेगेटिव वाला जो रहता है ना, ये आके बेस मेटल से आके टकराएगा, और बेस मेटल से टकराएगा, उसके अंदर कुछ काइनेटिक एनर्जी रहेगा, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी रहेगा, और वो काइनेटिक एनर्जी जो जाकर टकराएगा, आके जितना काइनेटिक एनर्जी है वो मेरा कन्वर्ट किसमें हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी मेरा कन्वर्ट हो जाएगा हीट एनर्जी में, और हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा तो उसको मेल्ट कर देगा, उसको क्या कर देगा, मेल्ट कर देगा, पिघाल देगा, और पिघालने की वजह से मेल्ट हो जाएगा और ये आपस में जुड़ जाएगा, आपस में जुड़ जाएगा। लेकिन अब कहानी ये होता कि ठीक है सर, ये तो इलेक्ट्रॉन जो नेगेटिव है, क्योंकि सिर्फ नेगेटिव आएगा क्योंकि ये मेरा पॉजिटिव रहता और इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव वाला आया, समझे ना। देखो मैं क्या समझा यहाँ पे, फिर से समझना कि यहाँ से मेरा क्या है, this is your electrode, electrode से नेगेटिव मेरा पार्ट निकला और नेगेटिव मेरा एयर से टकराया, और एयर से टकराने के बाद ये मेरा दो हो गया, एक नेगेटिव इलेक्ट्रोड और मेरा आयन पॉजिटिव में आ गया। अब ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड मेरा टकराया किससे, वर्कपीस से, लेकिन पॉजिटिव कहाँ गया, पॉजिटिव वापस मेरा, क्योंकि पॉजिटिव है तो नेगेटिव की ओर जाएगा, तो ये फिर से रिटर्न जाता है आपका किसका है, इलेक्ट्रॉन की ओर ऊपर से घूम के जाता है। जितना यहाँ एक बने में ना कई तरह का जो आयन पॉजिटिव रहेगा वो सारा पॉजिटिव आयन मेरा इलेक्ट्रोड के अंदर ही जाएगा, इलेक्ट्रोड के अंदर जाएगा। तो आयन जब जाकर टकराता फिर से इलेक्ट्रोड से, तो जितना ज्यादा टकराएगा उतना यहाँ पे हीट प्रोड्यूस होगा, जितना कि इलेक्ट्रिसिटी जाएगा पॉजिटिव नेगेटिव उतना हीट प्रोड्यूस होगा, और जितना हीट बढ़ेगा उतना सरफेस से इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा, उतना छोड़ेगा, तो उतना ये इलेक्ट्रॉन छोड़ते जाता है, उतना इलेक्ट्रॉन छोड़ते जाता है और उतना हीट मेरा प्रोड्यूस होता जाता है, और इसी तरह से मेरा वेल्डिंग होता है। तो समझो अब देखो यहाँ पे कितना मेल्ट होगा। पहली बात समझना कि एक तो मेरा नेगेटिव इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से आ रहा था, जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन से आ रहा, वो आके टकरा ही रहा था मेरा वर्कपीस से, लेकिन जो यहाँ से एयर से टकराने के बाद जो पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन आया मुझे आयंस में ना, वो जो फिर से इलेक्ट्रोड से टकराया, उसके वजह से और हीट हुआ और इलेक्ट्रॉन, और जितना गर्म होगा ना इलेक्ट्रोड, जितना गर्म होगा, जितना हीट होगा, उतना इलेक्ट्रॉन वहां से मेरा सरफेस को छोड़ेगा, तो इसके वजह से और इलेक्ट्रॉन मेरा बढ़ जाएगा, more and more electron negative आने लगता है और मोर से मोर पॉजिटिव भी आयन बनने लगता है। जितना पॉजिटिव आयन उतना हीट, उतना इलेक्ट्रॉन और उतना ही मेरा मेल्ट करने लगेगा। लेकिन आपका क्वेश्चन ये हो सकता है कि सर जी इनिशियल कैसे होता है, स्टार्ट कैसे होता है। तो इनिशियल क्या होता है, जो मेरा इलेक्ट्रोड होता है नेगेटिव इलेक्ट्रोड, जो नेगेटिव इलेक्ट्रोड देख लो ना, ये वाला नेगेटिव इलेक्ट्रोड जो लंबा आपका वर्टिकल है, ये वर्टिकल समझ लो नेगेटिव इलेक्ट्रोड है। तो नेगेटिव इलेक्ट्रोड क्या किया जाता है, जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है ये वर्कपीस है जिसको ज्वाइंट करना है, इसके ऊपर इसे टच किया जाता है, इसको ड्रैग किया, इसे रगड़ा जाता है, ड्रैग रगड़ा जाता है। इसके वजह से क्या होता है, थोड़ा सा रगड़ाने से शॉर्ट सर्किट होता है, शॉर्ट सर्किट की वजह से कुछ इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होता है। एक बार अगर इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हो गया, उसके बाद वो जो बीच में एयर गैप, इसीलिए एयर गैप रखा जाता है, समझे हो, एक बार शुरू में जाकर टकराया जाता है, इस तरह से रगड़ा जाता है, उसका दूर कर दिया जाता है। अब यहाँ जो एयर गैप हुआ, एक बार इलेक्ट्रॉन पैदा हो गया, वो इलेक्ट्रॉन एयर को जाकर टकराएगा, वहां से इलेक्ट्रोड और आयन प्रोड्यूस करेगा, पॉजिटिव फिर से वो जाते रहेगा। अब उसका काम हो गया, ये समझ लो जैसे आपका इंजन चलता है ना, बाइक का इंजन, कार का इंजन, उसी तरह एक बार इलेक्ट्रॉन पैदा हो गया तो अब वो इलेक्ट्रॉन फिर से एयर से नेगेटिव और पॉजिटिव बनाएगा और ये पॉजिटिव अब फिर से जाकर टकराएगा और हीट प्रोड्यूस करते रहेगा इलेक्ट्रोड से, और वहां से फिर इलेक्ट्रोड आते रहेगा और ये इलेक्ट्रोड जो है वर्कपीस से हीट करके मेल्ट करते रहेगा, वेल्डिंग होते रहेगा। तो दिस इज द स्टोरी। देखो आपका एक घंटा से पहले मैंने कहा दिया ना, है ना, तो मुझे लग रहा था इसी को बताते बताते कहीं ज़्यादा टाइम ना हो जाए। तो आप देखो जो मैंने कहा उस चीज़ को पूरा यहाँ पे लिख दिया गया है। सबसे पहले electron are emitted from the negative terminal. Negative terminal मतलब क्या है, इलेक्ट्रोड यहाँ से, इलेक्ट्रोड नेगेटिव टर्मिनल से निकलता है एंड will be attracted. Obviously बात है नेगेटिव से निकलेगा कहाँ जाएगा, पॉजिटिव की ओर आएगा। भाई आप अगर लड़का हो तो आप किसके ओर अट्रैक्ट होते हो, लड़का की ओर तो नहीं होते हो ना, लड़की की ओर होते हो। और जो फीमेल रहेगी वो मेल की ओर अट्रैक्ट होता है, ये नेचर होता है, है ना, आपके यूनिवर्स का। तो नेगेटिव मेरा टर्मिनल से निकलता है इलेक्ट्रोड, वो जाता है पॉजिटिव टर्मिनल के लिए। और यहाँ से आप, आप मैंने कहा कि ना कि जो इलेक्ट्रोड निकलता कैसे है, वो थर्मियोनिक एमिशन से वजह से निकलता है, हीट के वजह से इलेक्ट्रॉन सरफेस को छोड़ने लगता है, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन के अंदर आता है काइनेटिक एनर्जी, तो वो स्ट्राइक करता है किसको, एयर मॉलिक्यूल को। और एयर मॉलिक्यूल टकराने के बाद क्या होता है, due to this air molecule break हो जाता है और एक इलेक्ट्रॉन और आयन में। अब जो ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये जाके स्ट्राइक करेगा पॉजिटिव को, पॉजिटिव को नेगेटिव, पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन को जाकर, यानी कि वर्कपीस बेसिकली समझ लो, वर्कपीस को टकराएगा और जिसके वजह से जितना काइनेटिक एनर्जी वो हीट एनर्जी पर आपका प्रोड्यूस हो जाएगा, जिसके वजह से बेस मेटल मेल्ट हो जाएगा और आपका वेल्ड हो जाएगा। लेकिन जो पॉजिटिव आयन है वो फिर से इलेक्ट्रोड में जाएगा, नेगेटिव इलेक्ट्रोड, क्योंकि ये पॉजिटिव है, और वो जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा। जितना ज़्यादा हीट प्रोड्यूस, मोर से मोर इलेक्ट्रॉन एमिट होगा, और जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होगा उतना ज़्यादा वो फिर से मेरा आयन एयर को टकरा के पॉजिटिव नेगेटिव बनाएगा और ये काम मेरा चलते रहेगा। इनिशियली मेरा नेगेटिव इलेक्ट्रोड क्या होता है, टच किया जाता है वर्कपीस से और ड्रैग किया जाता है ताकि मेरा शॉर्ट सर्किट के वजह से इलेक्ट्रॉन इनिशियली इमिट हो। गैप रहेगा तो करंट कैसे फ्लो करेगा, गैप मैंने कहा तो पूरा को पूरा आपको समझाया, पूरा का पूरा आपको समझाया, क्योंकि उसके ये बहुत बड़ा गैप नहीं होता मेरे भाई, डियर स्टूडेंट, ये बहुत बड़ा गैप नहीं होता, बहुत ही कम मिनिमम गैप लेगा, बहुत मिनिमम गैप आता है। मैं आपको समझा रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं आप जो वेल्डिंग करते हो तो एकदम सटा के कर दो, हल्का सा गैप। मैं यहाँ समझा दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि इतना गैप रहेगा। बीरबल का खिचड़ी नहीं है कि कहीं पे बन रहा है कहीं पे आ गया, उतना नहीं, बहुत ही कम गैप रहता है, लेकिन सर्टन गैप, इसी को कहा जाता है एयर गैप, राइट। इतना गैप कि वो मेरा इलेक्ट्रॉन आके टकराएगा उस एयर पार्टिकल से और वो आयनाइज हो जाएगा, आयन बना लेगा और इलेक्ट्रॉन तो रहेगा ही रहेगा, और इलेक्ट्रॉन, और फिर से पॉजिटिव जाएगा, फिर वो गर्म होगा, फिर आएगा। समझ आया? चलिए अब इतना अगर आप समझ गए तो आयनाइज एयर जो है ना उसको कहा जाता है प्लाज्मा। उसको क्या कहा, ये तो गैप एयर है ना, एयर गैप, इसको प्लाज्मा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये ना इसका अंदर का काफी ज्यादा करंट रहता है, बहुत ही हाई करंट रहता है। ये ल्यूमिनस इलेक्ट्रोड इसको कहा जाता है। It's look like a luminous electrode, मतलब चमकीला, और यही कहा जाता है आर्क। जो यहाँ से जितना तरह का आप इसके बाद दुनिया, दुनिया में मतलब मैं अभी तक जितना आपको बात करूंगा, देखो यहाँ पे जो आर्क आ गया ना, आर्क, आर्क, ये आर्क कहाँ से आया? आर्क यहीं से आया, वो एयर गैप, वही एयर गैप आप देखते हो जब वेल्डिंग करते हो चमकता ना कुछ भाग, तो आप देखते हो कि मान लो ये मेरा वर्कपीस है और यहाँ पे वेल्डिंग किया जा रहा है, तो यहाँ देखोगे आपका चमक रहा, कोई चीज चमक रहा है, वो चमक कर रहा वही एयर गैप है।
वही एयर गैप मतलब वही जो इलेक्ट्रॉन आ रहा है एयर गैप से, एयर से टकरा रहा है और पॉजिटिव नेगेटिव आयन बना रहा है, हीट प्रोड्यूस कर रहा है, वो नेगेटिव इधर जा रहा है, पॉजिटिव उधर जा रहा है, वो जो है ना एक फ्लैश की तरह, लुमिनस की तरह, बल्ब की तरह चमकता है और वही चमकीला आपको नजर आता है वेल्डिंग का, उसी को कहा जाता है आर्क, वही कहा जाता है आर्क। और आर्क का टेम्परेचर आप देख सकते हो कितना होता है, सात हजार डिग्री सेल्सियस, समझ रहे हो, है ना। पंद्रह सौ, चौदह पंद्रह सौ में तो लोहा पिघल जाता है, है ना, दो हजार ढाई हजार में तो स्टील का हार्ड से हार्ड मटेरियल पिघल जाता है, सेरामिक बात करेंगे तो तीन हजार में पिघल जाता है, सात हजार को भी सात हजार मेल्टिंग पॉइंट को तक रहता है ये चीज। तो आप समझ सकते हो कि आर का कितना टेम्परेचर रहता है, आर का कितना टेम्परेचर रहता है। क्लियर? चलिए, तो ये बात रहा। अब इलेक्ट्रॉन जो होता है, इलेक्ट्रॉन को बा-, बाद में दो भाग में डिवाइड करा गया, ये भी जान ही लो इस टॉपिक को मैं बस एक मिनट है इसको खत्म कर देते हैं। इलेक्ट्रॉन दो तरह का होता है, एक होता है प्राइमरी, एक सेकेंडरी। क्यों? क्योंकि मैंने कहा ना एक मेरा आयोनाइज एयर है, तो जो आयोनाइज एयर होता है ये भी सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन ही माना जाता है, भले आयन होता है पॉजिटिव होता है, लेकिन इसको सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन ही कहा जाता है। और प्राइमरी इलेक्ट्रॉन क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन मेनली होता है, जो नेगेटिव होता है, जो यहाँ से नेगेटिव आया उसको कहेंगे हम लोग प्राइमरी, और जो पॉजिटिव इसको नेगेटिव कहा जाता है। और ये दोनों इंपॉर्टेंट क्योंकि यही दोनों टोटल करंट को कैरी करता है during the welding process. Welding में, वेल्डिंग के टाइम पे यही दोनों इलेक्ट्रॉन जो होता है ना करंट को सप्लाई करता है एक से दूसरे जगह में, करंट जिसके वजह से वेल्डिंग होता है, तो ये दोनों मेरा करता है। लाइक स्पार्क, बिल्कुल जो स्पार्क होता है ना वो आयनाइज होता है, जो प्लाज्मा की तरह चमकता है। क्लियर? चलिए अब, अब यहाँ पे थोड़ा जान लो, यहाँ पे नोट करके कि जैसे आप डब्ल्यू क्या होता है, टंगस्टन होता है, ध्यान रखना, डब्ल्यू टंगस्टन और सी फॉर कार्बन है। तो अगर मान लो कार्बन का या फिर आप, अ, कार्बन या टंगस्टन का इलेक्ट्रोड यूज करो, मतलब ये, ये, ये जो इलेक्ट्रोड है ये अगर कार्बन का रहा या टंगस्टन का रहा है ना, जहां से मेरा इलेक्ट्रिसिटी नेगेटिव पार्टिकल निकलेगा, तो ये क्या होता है, इसमें मेरा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन जो होता है ना, इलेक्ट्रॉन ही होता है जो कि carry most of the current करता है। ऐसा क्यों? क्योंकि मेरा नॉन कंज्यूमेबल रहता है। कंज्यूम मतलब ये फ्यूज पिघलता नहीं है, कंज्यूम नहीं होता। तो इस केस में ये दोनों को इलेक्ट्रॉन में क्या करा जाता है, सिर्फ जो मेन इलेक्ट्रोड है नेगेटिव वाला वही इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम करता है, वही इलेक्ट्रिसिटी को फॉलो करवाता है। लेकिन कॉपर करेंगे, एल्युमिनियम का करेंगे, मतलब ये अगर मान लो तो ये ना देखिए एल्युमिनियम का लेंगे या आपका कॉपर का लेंगे इलेक्ट्रोड, तो वो क्या होता है, कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है। उस केस में यहाँ पे सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन जो है ना वो ज्यादा मोस्ट ऑफ द करंट को कैरी करता है। अब यहाँ बोलेंगे सर जी ये कंज्यूमर और नॉन कंज्यूमर क्या होता है, मैंने कहा था ना कि ये दो वर्कपीस है, तो अगर मैं बात करूंगा कि दोनों खुद ही पिघल के मेल्ट हो रहा है तो वो हो गया मेरा कंज्यूमर, मान लो कंज्यूमर वर्कपीस खुद पिघल गया। लेकिन अगर मैं बोलूंगा कि ये दोनों पिघलना नहीं चाहिए तो मैं एक्स्ट्रा कोई फिलर मटेरियल लूंगा वो पिघलेगा। तो यहाँ इलेक्ट्रोड का बात किया जा रहा है, इलेक्ट्रोड अगर कंज्यूम हो रहा है तो कंज्यूमबल, अगर नहीं हो रहा तो नॉन कंज्यूमेबल, है ना। समझ रहे मेरी बात कि नहीं? तो ये यहाँ पे कहानी हो जाता है। समझ आया? चलिए अच्छा यहाँ पे अनकंज्यूमेबल लिखा गया ना, ये हटा देना, ये कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होगा, है ना, ये नॉन कंज्यूमेबल है, कंज्यूमेबल नहीं होता है और कंज्यूमेबल होता है। चलिए यहाँ से ये कहानी रहा। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग बात करेंगे कि आर्क बेसिकली होता क्या है, आर्क का स्ट्रक्चर कैसे होता है, और यहाँ पे जितना वोल्टेज चाहिए होता है वो वोल्टेज कैसा होता है, आर्क का शेप कैसा होता है, आर्क को जनरेट करने के लिए वोल्टेज ज़्यादा चाहिए कि करंट ज़्यादा चाहिए, ये समझेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए good bye and God bless you all. मुझे उम्मीद है कि जितना मैंने समझाया वो सभी चीज़ों को आप लोग अच्छी तरह से समझे होंगे और सभी चीज़ें क्लियर क्रिस्टल हो गया होगा। अच्छा साढ़े ग्यारह हो गया ना, मुझे लग रहा था कि शायद आप लोग का दस बजे से है, इसलिए मैं बोल रहा था और हाफ आवर लेंगे। चलिए bye bye dear student. But sir welding में तो इलेक्ट्रोड कंज्यूम होता है, जरूरी नहीं है इलेक्ट्रोड कुछ कंज्यूम होता कुछ नहीं होता। मैंने समझाया ना कि कंज्यूम कुछ नहीं भी होता, जैसे टंगस्टन हो गया, इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, इस सबको कंज्यूम नहीं होता। मैं समझाऊंगा अभी पूरा समझाऊंगा, टेंशन ना लो, ठीक है। किस तरह से कैरी करेगा करंट अभी पूरा समझाएंगे ना डियर, अभी इतना जल्दी क्यों हड़बड़ा रहे हो सेलेस, अभी तो इंट्रोडक्शन है, अभी तो मैंने आपको समझाया कि कैरी ये करेगा, अभी तो कहानी पूरा बचा हुआ है। अभी आप बस समझे ना कि किस तरह से वेल्डिंग होता है नॉर्मली। अब ये इलेक्ट्रोड क्या होता है, है ना, पूरा यहाँ पे आप मैंने कहा इलेक्ट्रोड क्या होता है, कंज्यूमर इलेक्ट्रोड किसको कहेंगे, नॉन कंज्यूमेबल किसको कहेंगे, है ना, आयनाइज और सभी चीज़ के बारे में समझेंगे ना। अभी आर्क के बारे में तो और पूरा कहानी समझेंगे। अभी अभी आर्क का तो मैंने कुछ नहीं बताया, अभी आर्क का देख सकते हो स्ट्रक्चर वगैरह कई सारा चीज़ है, वोल्टेज है, अभी बहुत कुछ है, पोलैरिटी होता है, स्ट्रेट पोलैरिटी, रिवर्स पोलैरिटी, तो है बहुत सारा चीज़ है, अभी हड़बड़ाव नहीं। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye and God bless you all. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है ना, अगर कोई दिक्कत है तो यहाँ से पूछो, और नहीं तो आप लोगों का टाइम काफ़ी हो चुका है, हम लोग क्लास को ऑफ रखते हैं क्योंकि साढ़े ग्यारह से ज़्यादा हो चुका है। Okay Nitin good, good night, Ankita good night, Shailesh good night, है ना, Shalini good night, Bulatiya good night, good night, good night dear. Amit Kumar क्या बोल रहे हैं, सर बैटरी के नेगेटिव एंड को नेगेटिव इलेक्ट्रोड से क्यों कनेक्ट किया? नहीं जरूरी नहीं है, देखो अभी अमित अभी पूरा क्लास नहीं है, यहाँ पे जरूरी नहीं कि इलेक्ट्रोड को नेगेटिव लेंगे, उसको पॉजिटिव भी ले सकते हैं। अभी मैं आपको समझाऊंगा, देखो यहाँ पे आके, यहाँ देखोगे ना कि देखो यहाँ पे इलेक्ट्रोड को नेगेटिव लिया गया और इलेक्ट्रोड यहाँ पॉजिटिव भी लिया गया। ये डिपेंड करे कि मुझे क्या चाहिए, मुझे कहाँ पे क्या करना है, किस तरह का वेल्डिंग करना, तब वैसा लेंगे। It's not important कि हम लोग इसको पॉजिटिव नेगेटिव लेंगे, समझ आया? कुछ भी ले सकते हैं। किस किनका ये क्वेश्चन था? अमित का, समझ गए ना अमित? ये डिपेंड करता है, अभी हम आपको समझाएंगे कि कहाँ पे क्या कंज्यूमर लेंगे, नॉन कंज्यूमर लेंगे, किस तरह का वेल्डिंग करेंगे, किस, अ, मतलब मटेरियल का वेल्डिंग करें, उन सब फैक्टर पे डिपेंड करता है। तो जैसे जैसे क्लास पढ़ते जाएगा आपको समझ में आते जाएगा। ये चीज़ क्लियर हुआ अमित? मुझे बताइए। पूजा सेक्शन है सर, कल का टाइमिंग दस बजे, कल दस बजे रहेगा, ठीक है अमित? ओके ओके डियर, चलिए okay dear, then good night everyone and bye bye.